कुछ क्वेश्चंस मैं और लेके आया हूं जो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर या एनसीईआरटी से उठाए हैं या एनसीईआरटी की लैंग्वेज से उठा करके बनाए गए। हम सर्कुलर मोशन की थ्योरी को भी देखेंगे, जो एनसीईआरटी में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो बातें करेंगे। पूरी एनसीईआरटी की थ्योरी बैठ के पढ़ने का कोई काम नहीं है। क्यों? क्योंकि इस चैप्टर में जो थ्योरी है उसमें कई ऐसी बातें घुमा फिरा के कॉम्प्लेक्स करके समझा रखी। हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सभी लोग मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। बेटा ncert deep lines में आज लेके आया हूं मोशन इन प्लेन का लेक्चर नंबर टू। लेक्चर वन में हमने काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एनसीईआरटी से बने थे या एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से बने थे वो किए थे, लेकिन हम प्रोजेक्टाइल मोशन तक ही बातें कर पाए थे। और कुछ क्वेश्चंस मैंने होमवर्क में करने के लिए दिए थे। मैंने कहा था कि चैलेंजिंग क्वेश्चन है, बड़ा सोच समझ के दिमाग लगा के करने होंगे तुम्हें। उम्मीद है सभी लोगों ने ट्राई किया होगा, नहीं किया है तो पहले एक बार उन क्वेश्चंस को पोज करके अभी मैं दिखाऊंगा और एक बार ट्राई करना और उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो देखो, <clears throat> motion in plane तक की बातें हम कर चुके थे और भी क्वेश्चंस अभी मोशन इन प्लेन के करेंगे। कुछ क्वेश्चंस मैं और लेके आया हूं जो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर या एनसीईआरटी से उठाए हैं या एनसीईआरटी की लैंग्वेज से उठा करके बनाए गए हैं। इसके बाद हम motion in plane के अंदर ही हम सर्कुलर मोशन की बातें भी करते हैं। तो हम सर्कुलर मोशन की थ्योरी को भी देखेंगे, जो एनसीईआरटी में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो बातें करेंगे। ठीक है, पूरी एनसीईआरटी की थ्योरी बैठ के पढ़ने का कोई काम नहीं है। क्यों? क्योंकि इस चैप्टर में जो थ्योरी है उसमें कई ऐसी बातें घुमा फिरा के कॉम्प्लेक्स करके समझा रखी है, उतना हमें जाने की जरूरत नहीं है। यदि उसके चक्कर में हम पढ़ेंगे तो हम काम की बातें भी याद नहीं कर पाएंगे। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। <clears throat> सबसे पहले काम करते हैं, क्वेश्चंस में हम बाद में आते हैं। थोड़ा सा सर्कुलर मोशन का एनसीईआरटी में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, की पॉइंट्स जो हैं, जो हमें याद रखने ही रखने हैं जिससे क्वेश्चन सोल्व होते हैं, उन पॉइंट्स के ऊपर थोड़ी बात कर लेते हैं और फिर हम क्वेश्चंस पे आते हैं। ठीक है, होमवर्क क्वेश्चंस भी मैं वहीं पे डिस्कस करूंगा। चलिए, तो देखो, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन बेसिकली हमारे सिलेबस में सर्कुलर मोशन क्या होता है, एक पार्टिकल सर्कल पे घूम रहा है, इसको हम सर्कुलर मोशन कहते हैं। एक कांस्टेंट रेडियस में पार्टिकल लगातार घूम रहा है। यदि मैं बात करूं वेलोसिटी की, तो सर्कुलर मोशन में कभी पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट हो ही नहीं सकती। क्यों? क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि डायरेक्शन तो हमेशा बदलेगी ही बदलेगी। सेम डायरेक्शन में चलने पे सर्कुलर मोशन तो हो नहीं सकता। इसका मतलब सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी कभी कांस्टेंट नहीं हो सकती। अब वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं हो सकती मतलब एक्सेलरेशन तो होगा, क्योंकि वेलोसिटी बदल रही है। लेकिन हां, स्पीड कांस्टेंट हो सकती है, और जिस केस में स्पीड कांस्टेंट हो, पार्टिकल कांस्टेंट इसकी स्पीड से सर्कल में घूमे, that is known as uniform circular motion. तो स्पीड कांस्टेंट हो सकती है, हमेशा होती है नहीं बोल रहा हूं, स्पीड चेंज भी हो सकती है, स्पीड बढ़ भी सकती है, स्पीड घट भी सकती है। ठीक है, एक्सेलरेशन हमेशा होगा ही होगा, एक्सेलरेशन हमेशा होगा ही होगा। लेकिन यदि मैं बात करूं यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की, तो देखो बेटा, सर्कुलर मोशन में दो टाइप के एक्सेलरेशन हम डिवाइड करते हैं।
एक एक्सेलरेशन होता है जो वेलोसिटी के डायरेक्शन में होता है, मतलब जो स्पीड को बढ़ाने और घटाने का काम करता है, that is known as tangential acceleration. ये एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट है जो वेलोसिटी के डायरेक्शन में होगा या जस्ट उसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा। दूसरा एक्सेलरेशन का एक कंपोनेंट होगा जो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगा, that is known as centripetal acceleration. ठीक है, तो देखो <clears throat> अब ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की बातें करेगा। यूनिफॉर्म मतलब जो यूनिफॉर्म वर्ड है इसका मतलब है कि स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है, बता भी रखा है। देखो the word uniform refer to the speed which is uniform, speed uniform है मतलब यहाँ स्पीड चेंज नहीं हो रही है, मतलब टेंजेंशियल एक्सेलरेशन यहाँ पे नहीं होगा, लेकिन सेंट्रिपिटल तो होगा ही होगा। कोई भी सर्कुलर मोशन ऐसा नहीं हो सकता जिसमें सेंट्रिपिटल के बिना काम चल जाए। क्यों? क्योंकि सेंटर की तरफ जो कंपोनेंट है वो बेसिकली डायरेक्शन को चेंज करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, और सर्कुलर मोशन में डायरेक्शन तो चेंज होती ही होती है। अब इसमें बहुत सारी बातें बता रखी हैं, डायग्राम बना रखे हैं, काफी कॉम्प्लेक्स चीजें दिखा रखी है, इतना ज्यादा हमें जानने की जरूरत नहीं है। जो काम की बातें हैं यहाँ सीधा हम उस पे आएँगे। देखो ये मैथमेटिकल टर्म्स कुछ निकाल रखी हैं, डेल्टा वी डेल्टा आर, ये जो सब ठीक है, हमें सीधा काम लेना होता है फॉर्मूला, और हमें फॉर्मूला याद करना है भाई। देखो तो <clears throat> ये जो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आया है ये काम का है भाई, वी स्क्वायर बाई आर। और ये कौन सा एक्सेलरेशन है बेटा? सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, ध्यान रखना नेट एक्सेलरेशन नहीं है। लेकिन हाँ, यदि मैं बात करूँ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की तो टेंजेंशियल वहाँ होता नहीं है, फिर सेंट्रिपिटल ही नेट हो जाता है। लेकिन बेसिकली यहाँ पे एसी मतलब सेंट्रिपिटल की बात कर रहे हैं, इन जनरल मैं बात करूँ तो। अब बहुत ज्यादा काम की बातें ये हैं भाई। देखो the acceleration of an object, अब सेंट्रिपिटल की बातें बता रहा है क्या होता है। The acceleration of an object moving with speed v in a circle of radius r has a magnitude v square by r and is always directed towards the center. This is why the acceleration is called centripetal acceleration. देखो एक तो इसकी value v square by r याद रखना बेटा, यदि एक पार्टिकल v speed से r radius के सर्कल में घूमना चाहता है तो उसके एक्सेलरेशन का जो सेंटर की तरफ कंपोनेंट है, सेंटर की तरफ जो एक्सेलरेशन है उसका, वो v स्क्वायर बाई आर होगा। ना इससे थोड़ा भी ज्यादा चलेगा, ना इससे थोड़ा भी कम चलेगा। V स्पीड आर रेडियस, तो सेंटर की तरफ एक्सेलरेशन हमेशा v स्क्वायर बाई आर होगा, इसके बिना काम चल ही नहीं सकता। इसी को बोलते हैं सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। और यहाँ पे ये थोड़ा मतलब भी बता रहा है, centripetal comes from a Greek term, Greek term है विच मींस सेंटर सीकिंग, मतलब सेंटर को ढूंढता हुआ। तो सर्कुलर मोशन में जो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन है वो सेंटर को देख रहा होता है, किधर है सेंटर, किधर है सेंटर, ऐसे जैसे पार्टिकल मान लो ये सर्कल में घूम रहा है, तो यहाँ घूम रहा है तो देखो सेंटर यहाँ पे है, तो हमेशा सेंटर की तरफ देखेगा, यहाँ इधर, यहाँ इधर, यहाँ इधर, ऐसे, इसको बोलते हैं टुवर्ड्स द सेंटर। तो बेसिकली सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन जो है हमेशा सेंटर को दिख रहा है। बच्चा क्या सोचता है, अच्छा मतलब कांस्टेंट होता है, मतलब डायरेक्शन कांस्टेंट होती है ना, डायरेक्शन कांस्टेंट नहीं है, यहाँ इधर यहाँ देख डायरेक्शन बदल रही है, लेकिन हाँ इसकी एक खासियत है कि यह हमेशा सेंटर की तरफ होता है। इट डजंट मीन कि इसकी डायरेक्शन कांस्टेंट है, ठीक है। ये एक वेरिएबल एक्सेलरेशन है जहाँ इसका magnitude v square by r है, बाकी डायरेक्शन पर, पर लगातार क्या होती रहती है, बदलती रहती है। बोला है centripetal acceleration is not a constant vector, ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन नहीं है। हाँ इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होगा यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में, क्योंकि स्पीड कांस्टेंट होती है, रेडियस कांस्टेंट हो गई, लेकिन इसकी डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज होती है। यहाँ बच्चा मात खाता है, ध्यान नहीं देता है छोटी छोटी बातों को। बेटा स्पष्ट लिखा हुआ है और इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बनते हैं बहुत सारे क्वेश्चन। सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन जो है वो यूनिफॉर्म नहीं है, उसकी डायरेक्शन चेंज होती है, उसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होता है और वो वी स्क्वायर बाई आर होता है, ठीक है। तो सेंट्रिपिटल के बारे में बहुत अच्छी बातें बता रखी। टेंजेंशियल की ज्यादा बात यहाँ इसलिए नहीं की क्योंकि ये सिर्फ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की बातें कर रहा है, लेकिन एक बेसिक आइडिया हमें होना चाहिए कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो होगा, जो एक्सेलरेशन का स्पीड के मतलब वेलोसिटी के डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है, that is dv by dt. और यहाँ याद रखना बेटा v is speed, यहाँ v क्या है, स्पीड है। यदि इसको मैं वेक्टर फॉर्म में सही तरीके से लिखूं तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो है d magnitude of v by dt, ये है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। यदि कभी टेंजेंशियल को तुम ऐसा लिखो dv by dt, नहीं बेटा ये गलत है, ये नेट एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट करता है, टेंजेंशियल को नहीं नेट को, v वेक्टर के साथ। Tangential d magnitude of v by dt होता है, मतलब स्पीड की रेट ऑफ चेंज होता है, और centripetal v square by r. लेकिन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में टेंजेंशियल हो जाता है जीरो, ठीक है। तो ये काफी काम की बातें जो यहाँ पे मेंशन कर रखी है इसने, और फिर फालतू में कुछ बातें निकाल रखा है। एक ये फॉर्मूला काम का है, v is equal to r omega. जब एक पार्टिकल सर्कल में घूमता है तो v है उसकी स्पीड और ओमेगा है एंगुलर स्पीड। ओमेगा है angular speed, rate of change of angular position, angular displacement, मतलब जो थीटा ट्रेवल कर रहा है, थीटा जो घूम रहा है, उसकी rate of change angular velocity कहलाती है। तो ये फॉर्मूला बड़ा काम का है, v is equal to r omega, ये रिलेशन हमें याद रखना चाहिए। तो यदि इस फॉर्मूले को यूज करके मैं इस v स्क्वायर बाई आर वाला जो फॉर्मूला है सेंट्रीपिटल का, इसमें मैं यहाँ पे पुट करूँगा तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन आ जाएगा आर ओमेगा स्क्वायर। बेटा ये फॉर्मूला भी सेंट्रीपिटल का है और ये भी, ये दोनों फॉर्म में याद होना चाहिए।
यदि हमें क्वेश्चन में स्पीड गिवन है तो स्पीड के टर्म्स में वी स्क्वायर बाई are लिख देंगे, यदि ओमेगा गिवन है तो ओमेगा स्क्वायर आर लिख देंगे, ठीक है। एक ये फॉर्मूला भी काम का है, इससे क्वेश्चन बन सकता है भाई। देखो इससे कभी भी क्वेश्चन बन के आ सकता है, एनसीईआरटी में स्पष्ट फॉर्मूला बना के दे रखा है। बनाया कैसे वो थोड़ा सा बता देता हूं। खेल एक्चुअल में क्या हुआ है, ये लिखा हुआ है आर ओमेगा स्क्वायर। देखो कोई भी पार्टिकल सर्कल में घूमता है तो उसका टाइम पीरियड, यदि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की मैं बात करूं तो टाइम पीरियड होता है two pi by omega, two pi by omega, ठीक है। तो यहां से ओमेगा ये हो गया। अब देखो, या एक काम करो, ये तो फॉर्मूला है, एक ये भी फॉर्मूला होता है omega is equal to two pi F, F है फ्रीक्वेंसी, इसको इसने फ्रीक्वेंसी को एफ से ना लिख करके म्यू से लिखा हुआ है। किससे लिखा हुआ है? म्यू से। फॉर्मूले के हिसाब से बता रहा हूं, two pi mu, mu frequency है। तो हमारा जो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन है आर ओमेगा स्क्वायर, उसमें ओमेगा को टू पाई म्यू पुट कर दे, तो R into two pi mu का स्क्वायर, टू पाई म्यू का whole square, two pi mu का होल स्क्वायर आएगा, होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से ये आ गया R four pi square mu square, four pi square mu square. तो देखो यही है four pi square mu square R. तो फॉर्मूला रटो मत इसको, इसको रटने की जरूरत नहीं है, जरूरत पड़ेगी तो निकाल लेना। ये तो पता होना चाहिए time period two pi by omega होता है और ओमेगा जो होता है टू पाई एफ होता है, एफ को हम म्यू भी लिख सकते हैं। ये दोनों फॉर्मूले एस एच एम वगैरह में, वेव वगैरह में बहुत काम आते हैं, ठीक है, याद होना चाहिए। सर्कुलर मोशन के लिए भी बहुत काम का फॉर्मूला है, क्लियर। ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन बहुत काम की चीज है, टेंजेंशियल होता नहीं है। यदि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन दिया है और सेंट्रिपिटल वर्ड यूज नहीं किया, नेट एक्सेलरेशन यूज किया है, तो बेटा नेट एक्सेलरेशन सेंट्रिपिटल ही होता है यहाँ, क्योंकि टेंजेंशियल तो होता नहीं है। यदि टेंजेंशियल कभी किसी सिचुएशन में दिया है तो सेंट्रिपिटल और टेंजेंशियल का नेट निकालने का तरीका होता है, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो नेट वेक्टर सम हो जाएगा, तो root over AC square plus AT square net acceleration हो जाता है। नेट एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, root over AC square plus AT square, लेकिन टेंजेंशियल में एटी जीरो होता है इसलिए एसी ही ए होता है, ठीक है। ये हमारे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में काम की बातें हैं। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में याद रखना स्पीड कांस्टेंट होती है, वेलोसिटी नहीं। एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट होती है। फिर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में पार्टिकल की स्पीड कांस्टेंट है तो ओमेगा कांस्टेंट होता है और उसकी डायरेक्शन भी कांस्टेंट होती है। एंगुलर वेलोसिटी जो है ना बेटा, एंगुलर वेलोसिटी इसकी डायरेक्शन रेडियल होती है। किधर होती है? रेडियल, रेडियल वेक्टर, ये एक पोल, क्या बोलते, एक्सियल वेक्टर होता है, इसकी डायरेक्शन रेडियल बोल रहा हूं मैं, एक्सियल, सॉरी मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया, यहां ये एक्सियल डायरेक्शन होती है, एक्सियल, एक्सियल वेक्टर होता है, एक्सिस के अलोंग होती है, ठीक है। यदि कोई ऑब्जेक्ट, कोई सर्कुलर मोशन ऐसा हो रहा है, ऐसा, तो एक्सिस अंदर की तरफ, ओमेगा जो वेक्टर है वो अंदर की तरफ होगा। यदि कोई सर्कुलर मोशन ऐसा हो रहा है तो ओमेगा वेक्टर बाहर की तरफ होगा, ये ध्यान रखना, एक्सिस के अलोंग होती है इसकी डायरेक्शन। तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ओमेगा वेक्टर कांस्टेंट होता है, लेकिन वेलोसिटी वेक्टर कांस्टेंट नहीं होता, ये ध्यान रखने वाली चीज है। ये स्पीड के साथ रिलेशन होता है इसका। ओके ओके भाई, ठीक है। बस इसमें यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का ही जिक्र कर रखा है। और तुमने देखा भी होगा नीट में जो मोस्टली क्वेश्चंस पूछता है वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पे ही पूछेगा, या फिर सर्कुलर मोशन का नाम ना यूज करके डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से पूछेगा, ठीक है ना। सर्कुलर मोशन के नाम पे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हमारे सिलेबस में होता है। समरी में वही सारी बातें जो, अ, वेक्टर के बारे में जो हम पढ़ते हैं वही सारी बातें हैं, फिर भी एक बार गो थ्रू हो लेना इससे, तुम्हें कोई नई बात लगे तो, अदरवाइज सारी बातें वही हैं, ज्यादा इसमें समय देने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। वही फॉर्मूले वगैरह जो है सारी बातें कर रहा है, प्रोजेक्टाइल मोशन की बातें कर रहा है, सब चीजें हम जानते हैं। हाँ, ये टेबल जो है थोड़ा काम की है, जरा एक बार अच्छे से देख लेना कि पोजीशन वेक्टर डिस्प्लेसमेंट को डेल्टा आर से डायमेंशन क्या है, यूनिट क्या है, रिमार्क क्या है, फॉर्मूला वगैरह, जैसे average velocity displacement upon time, instantaneous D R by D T, ये मोशन इन स्ट्रेट लाइन में हम डिफाइन कर चुके थे, वही चीजें बता रहा है। टाइम ऑफ, uh, प्रोजेक्टाइल मोशन में टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा, मैक्सिमम हाइट का टाइम क्या होगा, रेंज क्या होगी, मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या, ये सारी चीजें ये बता रखी है, ये याद रखना है अपने को। सर्कुलर मोशन में एंगुलर स्पीड और सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन दो फॉर्मूले बता रखे हैं, ठीक है ना, ये ठीक है। ये v is equal to R omega वाला ही फॉर्मूला है। इसके बाद देखो पूरी थ्योरी आप नहीं भी पढ़ते हो तो एटलीस्ट पॉइंट टू पॉन्डर्स ये पढ़ लेना, एक बार रीडिंग लगानी है आपको। मैंने पूरे अच्छे से पढ़े हैं, इसमें एक भी बात ऐसी नहीं मिलेगी जो आपको समझ में नहीं आएगी। यदि कुछ होती तो मैं जरूर आपको एक एक चीज समझा देता। आप एक बार इससे गो थ्रू हो लेना, अभी वीडियो को पॉज करो और एक बार जस्ट इसको ओरली पढ़ दो, ऊपर ऊपर से पढ़ दो, ठीक है। एनसीईआरटी है तो वहां से पढ़ सकते हो। इसमें ज्यादा कुछ है मतलब ऐसे, अ, क्वेश्चन बनने वाली बात नहीं है, इसलिए मैं इसको इग्नोर करके चल रहा हूं। क्वेश्चंस नहीं बनेंगे यहां से, कोई भी ऐसा ऐसी बात नहीं है जहां से क्वेश्चन बन जाए। हम बेसिक बातें हैं, डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस अलग-अलग होती हैं, डिस्प्लेसमेंट से डिस्टेंस बड़ी होती है मोस्टली। यदि सीधा सीधा गया है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर हैं, यदि किसी भी रास्ते अलग रास्ते से गया है तो डिस्टेंस बड़ी होगी, डिस्प्लेसमेंट छोटा होगा। डिस्टेंस बड़ी है तो एवरेज स्पीड ज्यादा होगी, एवरेज वेलोसिटी कम होगी। वही बातें, वही सारी बातें यहाँ पे कर रहा है, ठीक है।
क्वेश्चंस जो हैं ये मैं कर, करवाया था कल लास्ट लेक्चर में क्वेश्चंस, और बाकी इस लेक्चर में अब यहां हम करते हैं। करें स्टार्ट। दो क्वेश्चंस मैंने होमवर्क में दिए थे, एक क्वेश्चन ये था, एक क्वेश्चन ये था, किए होंगे तुमने, अब हम डिस्कस कर लेते हैं। नहीं किया है तो एक बार पॉज करके सोल्व कर लो एक बार। देखो बोल रहा है कि एक particle y is equal to x square वाले पैराबोला से स्लाइड कर रहा है, यहां से यहां तक ये पैराबोला है, ठीक है, यहां तक इसका पाथ जो है पैराबोला है, opening upward, y is equal to x square. Rest से स्टार्ट हुआ है, यहां रेस्ट पे था, ठीक है। Point B is the vertex of parabola, ठीक है। C is the height less than point A, A से नीचे वाला कोई पॉइंट है C। After C particle moves freely in the air, बाद में हवा में प्रोजेक्टाइल हो गया, मतलब यहां तक आया और यहां से किसी एंगल पे जैसे प्रोजेक्टाइल नहीं फेंक देते, ऐसा कोई प्रोजेक्टाइल मोशन हो गया, ठीक है ना, थीटा एंगल के ऊपर। ओके, बोल रहा है kinetic energy at P is equal to kinetic sorry kinetic energy at P is equal to kinetic energy at B. B पर और पी पर काइनेटिक एनर्जी सेम है, क्यों भाई, क्यों? ये तो बकवास कर रहा है, ये तो बकवास कर रहा है। यहां तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी और यहां घटती जाएगी, स्पीड घट रही है, स्पीड घट रही है, यहां स्पीड मिनिमम तो काइनेटिक एनर्जी इसके बाद से लगातार घटते घटते यहां कम, सबसे कम हुई होगी, फिर वापस से बढ़ने लग जाएगी। तो पहला तो गलत बोल रहा है। Height at P is equal to height at A. बहुत से बच्चों ने सोचा होगा कि यार दोनों बराबर होंगे, हो सकता है एक्चुअल में उन्होंने सोचा कि सर देखो यहां से स्टार्ट हुआ था और मैक्सिमम हाइट पे जाके फिर रेस्ट पे आ गया, तो हाइट तो बराबर होनी चाहिए, सारी पोटेंशियल एनर्जी में आ जाएगी, काइनेटिक तो जीरो हो गई। बट क्या सच में काइनेटिक जीरो हो गई? बेटा यहां जो स्पीड है वो जीरो नहीं होती है। एक प्रोजेक्टाइल मोशन जब हम किसी इंक्लाइन मतलब एंगल पे प्रोजेक्टाइल फेंकते हैं तो पाथ रास्ते में कहीं भी पार्टिकल रेस्ट पे नहीं आता है, मिनिमम होती है। टॉप मोस्ट पॉइंट पर जीरो नहीं मिनिमम होती है जो हॉरिजॉन्टल होती है। तो यहां इसकी स्पीड जो है इस प्रोजेक्टाइल की, यहां के बाद से जो प्रोजेक्टाइल हुआ है इसकी मिनिमम स्पीड होगी, ना कि जीरो। लेकिन यहां जीरो है तो एक्चुअल में यहां काइनेटिक एनर्जी जीरो थी, लेकिन यहां कुछ है काइनेटिक, तो ऑब्वियस सी बात है पोटेंशियल एनर्जी उतनी नहीं आ पाएगी। टोटल मैकेनिकल एनर्जी में काइनेटिक और पोटेंशियल दोनों होते हैं, ठीक है। तो यहां सारी की सारी पोटेंशियल थी, लेकिन यहां उस पोटेंशियल का कुछ हिस्सा काइनेटिक में है, तो ऑब्वियस सी बात है पोटेंशियल कम होगी, मतलब एमजीएच कम होगा, मतलब हाइट कम होगी। तो इसका ये ऑप्शन गलत है। एक्चुअल में height at point P will be less than height at point A, ये होगा, ये गलत है, ये सही होता।
अब बोल रहा है total energy at P is equal to total energy at A. हाँ ये बात सही है, conservation of mechanical energy, total energy मतलब ये मैकेनिकल एनर्जी की बात कर रहा है, तो वो तो हर जगह सेम है क्योंकि स्मूथ सरफेस है, कहीं कोई फ्रिक्शन वगैरह है नहीं, कोई एनर्जी कंज्यूम कर नहीं रहा, मतलब ये वाला स्टेटमेंट तो एकदम सही है। थोड़ा खेल लास्ट वाले में भी है, time of travel from A to B equal है बी टू पी। बोल रहा है ए से बी आने का टाइम और बी से पी आने का टाइम इक्वल है ना, इक्वल नहीं है। ये सोचना इक्वल नहीं है तो आसान है, लेकिन इसका लॉजिक देना थोड़ा सा मुश्किल है। तो लॉजिक देखते हैं, थोड़ा सा लॉजिक इसका कॉम्प्लिकेटेड है, ध्यान से समझना। देख बेटा एक काम करते हैं, ये सी है ना, यहां एक पॉइंट और ले लेते हैं, यहां एक पॉइंट डी ले लेते हैं। तो एक्चुअल में डी से बी आना और बी से सी आना ये बराबर होंगे टाइम, क्योंकि जैसे नीचे आता जा रहा है यहां जो स्पीड होगी वो उतनी स्पीड यहां है, यहां जो स्पीड होगी उतनी स्पीड यहां, मतलब इस रास्ते की स्पीड और इस रास्ते की ये आइडेंटिकल है, आइडेंटिकल है। लेकिन यहां के बाद मामला बदल गया, इससे पहले ये स्लाइड करता हुआ आ रहा था, लेकिन इसके बाद ये हवा में जा रहा है, स्लाइड करता हुआ नहीं जा रहा है। तो ये दोनों टाइम तो बराबर हैं, लेकिन हम कंपेयर करेंगे ए से डी आना और सी से पी जाना, इसको कंपेयर करेंगे। सोचो पार्टिकल बीच में यहां है, इसका एक्सेलरेशन क्या होगा? मान लो ये एंगल कोई थीटा है, इसका एक्सेलरेशन क्या होगा? इसका एक्सेलरेशन क्या होगा? एक टेंजेंशियल होगा और एक नॉर्मल। एक्चुअल में mg नीचे की तरफ होगा भाई, एक्चुअल में mg किधर होगा? नीचे की तरफ g, जिसके दो कंपोनेंट होंगे, एक आएगा टेंजेंशियल, एक आएगा सेंट्रिपिटल, एक आएगा टेंजेंशियल और एक नॉर्मल, सॉरी। इधर g साइन कुछ थीटा है, कुछ भी थीटा है, और इधर g कोस थीटा, इधर तो ये तो नॉर्मल से बैलेंस हो जाएगा, नॉर्मल इसको तो कैंसिल कर देगा, और इधर g साइन थीटा आएगा, मतलब इसका एक्सेलरेशन g से कम आएगा। यहां जो एक्सेलरेशन है वो g से क्या होगा? कम होगा, और वो भी वर्टिकल नहीं होगा। अरे जब इंक्लाइन प्लेन पे ऐसे चलता हुआ आता है तो एक्सेलरेशन g से क्या होगा? कम, और वो भी वर्टिकल नहीं होगा, किसी एंगल पे होगा। तो इस एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट होंगे, एक नीचे और एक इधर। ये g बेटा एक्सेलरेशन नहीं, एक्चुअल में mg फोर्स है, ये g एक्सेलरेशन नहीं mg फोर्स है। इसका ये कंपोनेंट तो नॉर्मल ने कैंसिल कर दिया, और ये जो कंपोनेंट mg sin थीटा है इससे इसका एक्सेलरेशन g से कम आया, जिसका एक कंपोनेंट वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल। तो वर्टिकल में तो g sin थीटा का भी एक कंपोनेंट है, मतलब उससे भी कम आएगा। तो इसका मतलब यहां से यहां तक के मोशन में वर्टिकल का एक्सेलरेशन g से क्या रहा है? कम रहा है।
लेकिन यहां से यहां मैं बात करूं तो वर्टिकल में एक्सेलरेशन जी है, पूरा पूरा हवा में है, और जब पार्टिकल हवा में होता है तो उसका एक्सेलरेशन नीचे की तरफ जी होता है। तो यहां एक्सेलरेशन कम है, यहां एक्सेलरेशन ज्यादा है। कम है तो ऑब्वियस सी बात है, कम एक्सेलरेशन है तो टाइम ज्यादा लेगा स्लाइड करके आने में, और यहां से यहां जाने में एक्सेलरेशन ज्यादा है तो टाइम कम लेगा। और इवन डिस्टेंस और भी कम, डिस्टेंस भी कम है, एक्सेलरेशन तो ज्यादा है ही है और डिस्टेंस भी कम है, तो एक्चुअल में बहुत जल्दी पहुंच जाएगा एज कंपेयर टू दिस। तो याद रखना, जब भी इंक्लाइन प्लेन पे स्लाइड होके आए और फिर दूसरी तरफ हवा में वैसे उछले, तो उस सिचुएशन को हम कहेंगे कि दोनों में से टाइम कम किसमें लगेगा, जब वो सीधा गिरे। या फिर एक काम करो, देखो बेटा यहां से एक पार्टिकल, अब देखो बढ़िया क्वेश्चन बन सकता है, यहां ध्यान से देना मेरी बात को। एक पार्टिकल को इंक्लाइन प्लेन पे छोड़ रहे हैं और एक पार्टिकल को बस हवा में छोड़ रहे हैं। जब दोनों नीचे आएंगे दोनों की स्पीड बराबर होगी, ये भी रूट टू जी एच से चलेगा, ये भी रूट टू जी एच से चलेगा। Conservation of mechanical energy, loss in potential दोनों में बराबर है, तो गेन इन काइनेटिक दोनों में बराबर होगा। ये बात तो सही है, लेकिन एक्चुअल में खेल क्या है, दोनों एक साथ नहीं पहुंचेंगे। ये जो स्लाइड करके आ रहा है ये टाइम ज्यादा लगाएगा, लेट आएगा, लेकिन जो गिर रहा है ना वो जल्दी आ जाएगा, क्योंकि एक्सेलरेशन उधर ज्यादा है और जो स्लाइड कर रहा है उसका एक्सेलरेशन कम है। तो टाइम सेम नहीं होता है, स्पीड सेम होती है। ठीक है, तो ये पूछ सकता है, कभी कंफ्यूज कर सकता है, क्वेश्चन पूछे तो ध्यान रखने वाली चीज। तो इसका आंसर आ जाएगा सी। दूसरा क्वेश्चन ये दिया था जिसमें भी क्या आंसर है, सही से बताना ईमानदारी से, आंसर कमेंट में लिख लो, क्योंकि मुझे पता है तुमने गलत सोल्व किया होगा। ये अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा कैलकुलेशन होगी। एनसीईआरटी का क्वेश्चन ऑब्वियसली बात है, डाटा इतने अच्छे तरीके से सेट नहीं है कि कैलकुलेशन कम हो, कैलकुलेशन यहां होगी, लेकिन मैं तुम्हें कुछ कंसेप्ट सिखा रहा हूं आज, ध्यान से समझना। एक होल है ऐसा जिसकी हाइट है 25 मीटर, 25 मीटर। यहां से एक बॉल फेंक रहे हैं, ठीक है, एक बॉल फेंक रहे हैं, एंगल दिया नहीं, एंगल दिया नहीं, लेकिन बॉल को 40 से फेंक रहे हैं। अब देखो 40 से फेंकना है और सबसे दूर फेंकना है, तो यदि मैं कम एंगल लेता हूं तो उसकी दिक्कत क्या है, कम एंगल लूंगा तो दूर नहीं जा पाएगी, एंगल बढ़ाना पड़ेगा। एंगल बढ़ाता हूं तो दिक्कत क्या है, टकरा जाएगी। यदि एंगल बढ़ा दिया टकरा जाएगी, और जैसे ही टक्कर होगी मामला फिर गड़बड़ा जाएगा। तो मुझे जरा सोच समझ के लेना पड़ेगा। अब चाहता तो हूं मैं मैक्सिमम दूर फेंकना, चाहता तो हूं मैं मैक्सिमम दूर फेंकना, लेकिन यार दिक्कत क्या है, मैक्सिमम दूर फेंकने के लिए थीटा होना चाहिए 45, लेकिन मुझे ये श्योर नहीं हूं मैं कि कहीं मैंने 45 पे फेंका और ये यहां टकरा गई तो तब क्या होगा। तो फिर मैंने सोचा यार क्या किया जाए, चेक करना पड़ेगा। 45 पे टकरा गई तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। इसकी तो कंडीशन यही है कि मैक्सिमम कितना हॉरिजॉन्टल फेंकना है कि विदाउट हिटिंग द सेलिंग, छत को टकरानी नहीं चाहिए। तो अब ऐसी सिचुएशन में देखो होता क्या है, ध्यान से समझना। पहले हम क्या कहते हैं कि जस्ट 25 हाइट आई, ऐसा प्रोजेक्टाइल करो जिससे हाइट 25 ही हो। एक ऐसा प्रोजेक्टाइल करो जो बस जस्ट 25 पे ऐसे छू के आ जाए, छू के आ जाए, समझ रहे हो, जस्ट 25 मीटर ऐसे छू के आ जाए, जस्ट 25 हाइट हो जाए। तुम ये थीटा निकालो, पहले ये एंगल निकाल लो, एक बार ये एंगल आ गया फिर सोचेंगे, फिर गणित सोचेंगे, ठीक है ना। पहले ये एंगल निकालते हैं, चलो निकालो। तो एच मैक्सिमम का फॉर्मूला होता है U square sine square theta upon two G, ये होता है। 25 कर दो, यू कितना है 40 का स्क्वायर, साइन स्क्वायर थीटा निकालना है अपॉन टू जी, जी टेन ले लेता हूं, ठीक है। तो 20 दूनी 40, साइन स्क्वायर थीटा ये आ जाएगा 25 बटे 40 दूनी 80, ठीक है। तो ये आ जाएगा भाई, ये आ जाएगा पांच पांच पच्चीस, सोलह पांच अस्सी। तो यहां से साइन थीटा आ जाएगा, रूट कर दो, रूट फाइव बाई फोर, ये साइन थीटा आ जाएगा, root five by four, root five by four. सोचो रूट फाइव बाई फोर कितना होगा, लगभग कितना होगा ये, रूट फाइव होगा दो पॉइंट दो या दो पॉइंट तीन के आसपास बटे चार, मतलब एक बटा दो से तो ज्यादा है, क्योंकि एक बटा दो मतलब दो बटा चार, उससे तो ज्यादा है एक बटा दो से। लेकिन एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो कितना होता है भाई, एक बटा रूट दो होता है रूट टू बाई टू। एक बटा रूट दो क्यों ले रहा हूं बेटा, साइन 45 डिग्री जो होता है ना, साइन 45, मैं ये एक्चुअल में एंगल ऐसा है जो थोड़ा सा अजीब सा है, बाकी हमें आइडिया लगाना आना चाहिए। 45 पर वन बाई रूट टू होता है, वन बाई रूट टू को रूट टू बाई टू लिख सकते हैं। इसको मैं चाहूं तो ये भी लिख सकता हूं टू रूट टू बाई फोर। देखो देखो देखो, दो से मल्टीप्लाई किया, क्यों किया अभी समझाऊंगा। ये लिखा हुआ है रूट आठ बटे पांच, चार, रूट आठ बटे चार। एक्चुअल में sine forty five root eight by four होता है, और ये क्या है रूट फाइव बाई फोर। कौन ज्यादा, रूट एट बाई फोर ज्यादा या रूट फाइव बाई फोर ज्यादा? रूट एट बाई फोर ज्यादा, रूट एट बाई फोर ज्यादा है, ये कम है, ये ज्यादा है। ज्यादा है मतलब 45 बड़ा है, इसका मतलब थीटा जो है, थीटा जो है ये लेस देन 45 डिग्री होगा। यदि एग्जाम में आएगा तो कुछ ऐसा एंगल सेट होगा, जैसे मान लो 30 हो गया, कुछ ऐसा एंगल सेट होगा जो इजीली तुम सोल्व कर सको, इजीली आइडिया लगा सको, ठीक है ना। अभी ठीक एग्जाम में नहीं है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, लेकिन ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो अच्छा सेट करके देगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये 45 से छोटा है। अब छोटे में बड़े में क्या डिफरेंस है देखना। जब हम एक ऑब्जेक्ट को फेंकते हैं किसी एंगल थीटा पर, तो जब जीरो डिग्री से बढ़ाते हैं एंगल तो रेंज बढ़ने लगती है। कम एंगल पे फेंकोगे कम दूर जाएगा, लेकिन एंगल बढ़ाओगे और दूर होगा, बढ़ाओगे और दूर होगा। ऐसा कब तक होता है? 45 डिग्री तक। थीटा बढ़ाते जा रहे हो, रेंज बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, मैक्सिमम होगी 45 पर। यदि 45 से और बढ़ा दिया, 45 से और ज्यादा कर दिया, तब रेंज घटने लग जाती है। ये ध्यान रखना। थीटा, कल भी एक क्वेश्चन ऐसा करवाया था, जब लास्ट लेक्चर में भी बताया था, जब थीटा से बढ़ाते हैं रेंज बढ़ती है, बढ़ती है, बढ़ती है, लेकिन ऐसा सिर्फ 45 डिग्री तक होता है। और उसके बाद थीटा बढ़ाएंगे तो थीटा के साथ रेंज कम होने लग जाती है और 90 पे फिर से जीरो हो जाती है। ये थीटा तो 45 से कम है, यदि 45 होता तो मैक्सिमम होती, मतलब 45 पे तो फेंक ही नहीं सकते, इससे टकरा जाएगा। 45 पे फेंकोगे तो टकरा जाएगा। तो मैक्सिमम हम कितना एंगल पे ले सकते हैं? ये मैक्सिमम थीटा पॉसिबल है, maximum theta possible, maximum possible theta ये है, मैक्सिमम पॉसिबल थीटा है ये, मैक्सिमम एंगल ये रख सकते हैं, तो ये ही रखेंगे। इस एंगल पे जो रेंज आएगी वो ही मैक्सिमम होगी। क्यों? क्योंकि थीटा के साथ बढ़ती है 45 तक, तो ये मैक्सिमम होगी। तो इस एंगल पे रेंज निकालना है। तो साइन थीटा तो है बेटा रूट फाइव बाई फोर, तो जल्दी से कोस थीटा निकालो, क्या आएगा? ये रूट फाइव, ये फोर तो परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनियस आ गया, ये परपेंडिकुलर, ये तो बेस आएगा सोलह माइनस पांच रूट ग्यारह है ना, रूट ग्यारह बटे चार, ये तुम्हें निकालना आना चाहिए भाई साइन से कोस। रेंज का फॉर्मूला होता है U square sine two theta upon G, जिसको लिख सकता हूं U square two sine theta into cos theta upon G. तो रेंज आ जाएगा चालीस का स्क्वायर into two into sine theta आएगा रूट पांच बटा चार, कोस थीटा आएगा रूट ग्यारह बटे चार और जी आएगा टेन, तो रेंज आ जाएगा बेटा ये दो दूनी चार और ये आएगा चार चौक सोलह सौ। एक काम कर रहे यार, मत काटो दो से, चालीस है ना, ये सोलह सौ, चार चौक सोलह, सोलह सौ बच जाएगा, सौ गुना दो दो सौ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ, जीरो कैंसिल हो जाएगा बीस, मेरे ख्याल से बीस रूट ग्यारह पांच पचपन लगभग ये आएगा, लगभग ये आएगा बीस रूट फिफ्टी फाइव, लगभग ट्वेंटी रूट फिफ्टी फाइव। कंसेप्ट को सीखो। यदि अब देखो ये थोड़ा टफ हुआ, लेकिन आसान कब हो जाता है, यदि थीटा 45 से ज्यादा आता, मान लो सोल्व करने पर ये थीटा 45 से बड़ा आता, 60 आ जाता, तो उस सिचुएशन में कहते हैं कि भाई 60 तक फेंक, फेंक सकते हैं, 60 तक एंगल रख सकते हैं, और मैक्सिमम के लिए तो हमें 45 ही चाहिए, तो आंसर सीधा मैक्सिमम रेंज फॉर्मूला लगा देते, U square sine two theta by g, sine two theta को वन कर देते और काम हो जाता यू स्क्वायर बाई जी। लेकिन दिक्कत कब हुई, जब 45 पे नहीं फेंक पाए, उससे कम एंगल तक ही फेंक सकते हैं, तो जो मैक्सिमम पॉसिबल एंगल यहां से निकलेगा उसी पे रेंज भी मैक्सिमम होगी। तो जल्दी से कमेंट्स करके बताओ कितने लोगों ने इसको सही सोल्व किया था, कितने लोगों ने गलत सोल्व किया था, दोनों, दोनों अपने बातें बताओ भाई कमेंट्स में, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, चलो और आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस करते हैं जल्दी से। स्क्रीन को पॉज करो और इन सब के बारे में विचार करो, नीट लेवल के हिसाब से क्वेश्चन है, कोई टफ क्वेश्चन नहीं, आसान सी बातें पूछ रहा है। जल्दी से do it fast. A ball is thrown from a rooftop at an angle 45 above the horizontal. किसी हाइट से रूफटॉप से फेंक रहे हैं, कोई रूफटॉप पे जाके खाना वाना खाता है, ये बॉल फेंकते हैं भाई, देखो यहां पे 45 पे फेंक रहे हैं इसे 45 डिग्री, ठीक है। Above the horizontal, it hit the ground in few second later. At what point during its motion does the ball have? इनमें से अब कुछ बातें पूछेगा, देखना। ग्रेटेस्ट स्पीड ये होगा पहला, ए, पहला के बजाय लिखूं ए, ग्रेटेस्ट स्पीड यहां होगी। जितना नीचे आओगे उतना लॉस इन पोटेंशियल। देखो जब हम कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी वगैरह पढ़ लेते हैं तो उसको यूज करना चाहिए। जितना नीचे आओगे उतना पोटेंशियल कम, उतना काइनेटिक ज्यादा, तो सबसे ज्यादा यहां। स्मॉलेस्ट स्पीड सबसे कम, सबसे कम सबसे ज्यादा हाइट पर, सबसे ज्यादा हाइट पर ये आएगा बी वाले का आंसर, सबसे ज्यादा हाइट पर सबसे कम। ग्रेटेस्ट एक्सेलरेशन, ये बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, सेम एवरीवेयर, same everywhere. तो बता, एकदम आसान सा क्वेश्चन, ऐसी बातें पूछ रहा है, आंसर एक्सेलरेशन हर जगह सेम है, वो तो कांस्टेंट है ना, मोशन अंडर ग्रेविटी, ठीक है। सबसे कम स्पीड यहां, सबसे ज्यादा स्पीड यहां, यहां से भी कम होगी क्योंकि ऊपर फेंका है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल हर जगह सेम होगी, हॉरिजॉन्टल हर जगह सेम होगी। आसान क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये अच्छा क्वेश्चन एनसीईआरटी में दे रखा है, एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ये अभी, अ, वेरिएबल्स के फॉर्म में है, एग्जाम में कुछ वैल्यू देकर के क्वेश्चंस बढ़िया सा बनाया जा सकता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। यहां से मैं इस क्वेश्चन के कंसेप्ट को सिखाता हूं। देखो, पहले एक बार तुम सोचो, एक बार पोज करो अच्छे से इसके बारे में, एक एक पॉइंट, एक बी सी तीनों के बारे में अपनी बातें, अपनी राय देखो, क्या तुम सोल्व कर पा रहे हो, सोच के देखो जल्दी। देखें, चल अपन सोल्व करते हैं। A cricket fielder can throw the cricket ball with a speed V naught. एक फील्डर जो है V naught speed से एक बॉल को फेंक सकता है, ठीक है। If he throw the ball while running with speed u at an angle theta to the horizontal, अब वो बॉल को भागते हुए फेंक रहा है, u speed से भागते हुए। हम देखते भी है प्रैक्टिकली ऐसा ही होता है। यदि हमें मान लो ऐसे बॉल फेंकनी है तो नॉर्मली तुमने देखा होगा कि ऐसे बॉल उठाई फील्डर ने और सीधा यहां से ऐसे नहीं फेंकते हैं नॉर्मली। यदि मान लो बाउंड्री पे हैं तो वो यहां से करके पहले थोड़ा भागेंगे और फिर ऐसे करेंगे, मतलब एक मोशन लेंगे, थोड़ा सा भाग के स्पीड लेके और फिर ऐसे फेंकेंगे। ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा क्यों करते हैं उसकी बात करते हैं, उससे क्या चेंजेस आते हैं वो हम यहां पे देखेंगे। पहला क्वेश्चन है कि the effective angle to throw horizon, sorry, effective angle to the horizontal at which the ball is projected in air as seen by spectator. मतलब जो बाहर से कोई बैठ के देख रहा है ना, दर्शक, वो क्या देखेगा कितने एंगल पे। अब बताओ दर्शक भी ये देखने जाएगा कितने एंगल पे फेंक रहा है, पर देखेगा भाई। तो एक्चुअल में क्या है, तुम्हें लग रहा होगा कि यार जितने एंगल पे फेंकेगा उतने पे तो देखेगा, ऐसा ये नहीं है, ऐसा कहानी नहीं है। फेंका उसने है, उसको पता है कितने पे फेंक रहा हूं, फेंका तो उसने है, उसको पता है कितने पे फेंक रहा हूं, लेकिन देखने वाले को थोड़ा ना पता है कितने एंगल पे फेंका है। वो कैसे आइडिया लगाता है, वो वेलोसिटी से लगाता है कि फेंकने के बाद बॉल कितने एंगल पे बढ़ी, उससे आइडिया लगाता है। तो देखो इस बॉल के पास दो वेलोसिटी है, यहां से फेंका है, चलो ये लो ऐसे ऑब्जर्वर बना देते हैं, ये इसने फेंकी है बॉल, कितने स्पीड से फेंकी है? We note से, we note से। कितने एंगल पे फेंकी है? इसने फेंका है थीटा एंगल पे, थीटा एंगल पे। ठीक है भाई, ये we note से फेंक रहा है, थीटा एंगल पे फेंक रहा है, लेकिन ये खुद जो आगे बढ़ रहा है ये you speed से बढ़ रहा था। तो एक्चुअल में इसके रिलेटिव में बात करूं, इसके रिलेटिव में तो इसकी we note speed है, आदमी के रिलेटिव में बॉल को we note से फेंका है, तो इस we note के दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा we note cos theta और एक होगा we note sine theta. लेकिन बेटा ग्राउंड के रिलेटिव में मैं बात करूं, with respect to ground, with respect to ground, with respect to ground, तो इस बॉल को इस आदमी की वेलोसिटी भी मिल जाएगी, मिल जाएगी। तो इस बॉल के पास इधर की तरफ जो नेट होगी वो यू तो आदमी की होगी एज it is, और we note cos theta ये मिल जाएगी, और इधर की तरफ जो वेलोसिटी है वो we note sine theta है। तो एक्चुअल में नेट वेलोसिटी इसकी कुछ ऐसे आ जाएगी, उससे कम एंगल पे आएगी क्योंकि इधर वेलोसिटी बढ़ गई, तो ये नेट होगी और ये एंगल कुछ अलग होगा, इसको मैं अल्फा बोल देता हूं। तो सबसे पहला वही बोला कि अल्फा क्या हो, तो पहले पार्ट का जवाब देखो बड़ा सिंपल है। ये जो टेन अल्फा है ना, यहां पे आएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर है we note sine theta और बेस है u plus v naught cos theta, this will be tan alpha. यहां से अल्फा आ जाएगा। वो वैल्यू देता तो हम वैल्यू प्रॉपर तरीके से निकाल देते थीटा वगैरह रख करके। तो ये वो एंगल आएगा जितने पे उस ग्राउंड पे उस दर्शक को बॉल दिखेगी, उस दर्शक को बॉल इतने एंगल पे चलती हुई दिखेगी। दूसरा ये तो है ए पार्ट, अब देखो बी पार्ट पे बात करते हैं। What will be time of flight? Time of flight मतलब बॉल कितनी देर हवा में है, कौन से मोशन पे डिपेंड करता है, हॉरिजॉन्टल पे या वर्टिकल पे। बॉल हवा में रहने का टाइम हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी पे डिपेंड करेगा या वर्टिकल पे? सिर्फ वर्टिकल पे डिपेंड करता है, हॉरिजॉन्टल का कोई लेना देना नहीं होता है। मतलब तुम हॉरिजॉन्टल में एक एडिशनल स्पीड दे रहे हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। बहुत तेज बिजली कड़क रही है भाई, देखो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तुम अलग से कुछ इसको स्पीड दे रहे हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा टाइम को। टाइम तो वर्टिकल मोशन पे डिपेंड करता है। तो टाइम ऑफ फ्लाइट जो आएगा that will be two V Y, U Y बोल देता हूं इसको, टू you Y by जी ये आता है, वाई में तो उतना ही है, Two u sine theta upon g, two u sine theta by g, ये टाइम ऑफ फ्लाइट है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यू यहाँ वी नोट है भाई, यू नहीं सॉरी यहाँ वी नोट है, यू यहाँ पे क्या है, वी नोट है। आ, ये तो यू वाई रहने देता हूं, ये वी नोट है एक्चुअल में, v naught, two v naught sine theta by g, two v naught sine theta by g, y में velocity v naught sine theta. C part देखो कितने आसान आसान है, इनमें से कोई क्वेश्चन आएगा, कोई टफ नहीं है, ये क्वेश्चन आसान है, बस पता होना चाहिए कि ऐसे निकालते हैं। आदमी को भाग के फेंकने का क्या इफेक्ट है। ऐसी गाड़ी में चलती हुई, ऐसा भी हो सकता है एक प्रोजेक्टाइल फेंका चलती हुई गाड़ी से, तो गाड़ी की स्पीड हॉरिजॉन्टल में उसको ऐड हो जाएगी। What is the distance from the point projection at which the ball will land, range पूछ रहा है। मैंने बोला था ना क्यों भाग के फेंकते हैं, क्योंकि हॉरिजॉन्टल स्पीड बढ़ जाती है। टाइम ऑफ फ्लाइट पे कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन हॉरिजॉन्टल स्पीड बढ़ गई, इससे क्या हुआ, रेंज बढ़ जाती है। हॉरिजॉन्टल में speed into time of flight, तो हॉरिजॉन्टल में नेट जो स्पीड है इसकी वो हो गई u plus v naught cos theta, बढ़ गई ना, और टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाएगा two v naught sine theta by g, यहां से हमारा रेंज आ जाएगा। ठीक है, सारी चीजें बहुत आसान है। तो जब भी हम मूविंग प्लेटफॉर्म से एक बॉल का प्रोजेक्टाइल मोशन करते हैं तो उसमें हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जो प्लेटफॉर्म की है वो उस बॉल को और मिल जाती है, तो उसकी रेंज रिलेटिवली और बढ़ जाती है। ठीक है, क्लियर? देख लो भाई। अब देखो कई बार क्या है, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन क्या बनेगा एक्चुअल में। यदि हम बॉल को फेंक रहे हैं और मैक्सिमम डिस्टेंस पे फेंकना चाहते हैं तो हम खड़े होके फेंकते हैं तो 45 पे रेंज मैक्सिमम होती है। जब हम खड़े होके फेंकते हैं तो 45 पे रेंज मैक्सिमम होती है, लेकिन यदि हम भागते भागते फेंकेंगे ना तो रेंज 45 पे फेंकने पे मैक्सिमम नहीं होगी। हाँ, 45 पे फेंकने पे मैक्सिमम नहीं होगी। तो तुम ही कमेंट में बताओ यहां से देख के कि किसकी वैल्यू 45 होनी चाहिए ताकि रेंज मैक्सिमम हो यदि हम भागते हुए फेंक रहे हैं तो। सोचो सोचो, क्या ऐसा कुछ लिखा हुआ है यहां जो मैक्सिमम फेंकने के लिए कुछ वैल्यू, मतलब अल्फा के टर्म्स में कुछ सोचो, थीटा अल्फा मैं जो ज्यादा नहीं बताऊंगा, मैं चाहता हूं कमेंट्स में आपका जवाब मुझे मिलना चाहिए। यदि आपने कमेंट्स में सही जवाब दिया तो मैं समझूंगा कि हाँ आपको अच्छे से चीज ये समझ में आई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन देखो, ट्राई करो, एक बार ट्राई करो, ऐसा क्वेश्चन भी पूछता है भाई, ट्राई करो।
Do it. If v1 is the velocity of a body projected from point A, ठीक है, and v2 is the velocity of body projected from point B, ठीक है, which is vertical below the highest point. जो एक प्रोजेक्टाइल किया, ये किया 30 डिग्री के ऊपर एंगल पर, और दूसरा जो बॉल को फेंका है वो वर्टिकल ऊपर फेंका, लेकिन यहां से हाईएस्ट पॉइंट के नीचे से। If both body collide then, बेटा हमेशा याद रखना ऐसी सिचुएशन में to collide in air, to collide in air, यदि तुम चाहते हो कि दो प्रोजेक्टाइल आपस में टकराएं तो याद रखना component of their velocity, component of their velocity, component of their velocity perpendicular, perpendicular, आगे लिख देता हूं, आज बिजलियां बहुत तेज कर रही है भाई, perpendicular, component of their velocity perpendicular to the, perpendicular to the line joining, line joining, ये याद कर लेना, line joining particle must be equal. ये बहुत अच्छा तरीका है सोल्व करने का। ये इसी का नहीं, कैसे भी किसी भी एंगल पे पार्टिकल्स को फेंक दो, दोनों को मिलाने वाली लाइन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी इक्वल होनी चाहिए। तो यहां देखो, एक को फेंका है यहां से, दूसरी को फेंका है यहां से। जरूरी नहीं है मैक्सिमम हाइट पे, जरूरी नहीं है मैक्सिमम हाइट पे, कहीं से भी फेंको तुम। ये दो पार्टिकल हैं, इसको फेंका है v1 से 30 पर और इसको फेंका है v2 से ऊपर। यदि तुम चाहते हो दोनों टकराएं तो दोनों को मिलाने वाली लाइन के परपेंडिकुलर, तो इसका दो कंपोनेंट करो, इसका इधर आएगा v1 का साइन 30, v1 का साइन 30, तो दोनों को मिलाने वाली लाइन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी सेम कर दो, तो v1 sin 30 should be equal to v2, तो v1 by two is equal to v2। हमेशा जैसे हमने ग्राउंड के प्रोजेक्टाइल की बात करूं तो उसमें तुम्हें क्या करना, वर्टिकल वेलोसिटी सेम करनी है। यदि सेम हाइट से फेंक रहा है तो, यदि सेम हाइट से फेंक रहा है तो वर्टिकल वेलोसिटी सेम करनी है। यदि और टफ करना चाहे तो वो किसी एंगल पे फेंक सकता है, जैसे इसको ग्राउंड से, इसको बिल्डिंग से, दो बॉल, एक बिल्डिंग से बॉल फेंक रहा है, ग्राउंड से फेंक रहा है, दोनों हवा में टकराए, परेशान मत हो, दोनों को मिलाओ और उनके परपेंडिकुलर वेलोसिटी सेम कर दो।
बहुत आसान, बहुत आसान, बट इसमें तो और भी आसान है, इसमें तो बिल्कुल हलवा है। वर्टिकल वेलोसिटी सेम कर दो, टकरा जाएँगे। वर्टिकल वेलोसिटी क्या कर दो, सेम। क्या आ गया, v one by two, v one by two is equal to v two, B answer आ गया। क्या आंसर आ गया, बी आंसर आ गया। ठीक है, तो ये जो बात है याद होनी चाहिए। दो बॉल यदि टकराना चाहती हैं हवा में तो, ठीक है ना, नोट करके इसको लिख लेना, यदि कहीं नहीं लिखा हुआ है तो नोट करके लिख लेना। चलो अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं हम सर्कुलर मोशन के। ये थे प्रोजेक्टाइल मोशन के क्वेश्चंस, अब सर्कुलर मोशन के करते हैं। इस वीडियो के लास्ट में मैं कुछ ऐसे छोटे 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 क्वेश्चंस टेस्ट टाइप में लूँगा तुम्हारा, मतलब पाँच छह क्वेश्चन का एक टेस्ट लेंगे। टेस्ट इन द सेंस मतलब तुम्हें टाइम लिमिट दे करके उस क्वेश्चन को सोल्व करना है, ठीक है ना। टेस्ट, लेकिन ये लास्ट में करेंगे, देखते हैं कितना चीजें तुमने सीखा है उसको तुम कितना फास्ट अप्लाई कर पाते हो क्वेश्चंस में, ठीक है। आओ, read each statement below carefully and state with reason if it is true और फॉल्स। देखो ये ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन नीट में बहुत आ रहे हैं भाई। इसको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाने के लिए ऑप्शन दे देगा, पहला पहला सही है, पहला दूसरा सही है, दूसरा तीसरा सही है, पहला दूसरा तीसरा सही है, ऐसे ऑप्शन बना देगा। तो बस हमें बेसिकली सही और गलत पता करना है। Net acceleration of particle in circular motion is always along the radius of the circle towards the center. क्या बात सही बोल रहा है? क्या बात सही बोल रहा है? फॉल्स, गलत है। नेट एक्सेलरेशन सर्कुलर मोशन बोला है इसने, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन नहीं बोला। सर्कुलर मोशन दो टाइप के हो सकते हैं, यूनिफॉर्म भी और नॉन यूनिफॉर्म। नॉन यूनिफॉर्म में एक्सेलरेशन सेंट्रिपिटल के साथ साथ टेंजेंशियल भी होगा, तो नेट एक्सेलरेशन किसी एंगल पे भी हो सकता है। जैसे ये एक पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है भाई, ये एक पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है, तो इसकी वेलोसिटी ऐसे है, सेंट्रिपिटल ऐसे है, टेंजेंशियल हुआ तो नेट किसी एंगल पे भी हो सकता है, नेट ऐसे भी हो सकता है स्पीड बढ़ेगी, नेट ऐसे भी हो सकता है स्पीड घटेगी। तो हमेशा रेडियल डायरेक्शन में नहीं होता, ये गलत है। हाँ, ये क्वेश्चन सही हो जाता है स्टेटमेंट यदि ये सर्कुलर के आगे यूनिफॉर्म लगा देता। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी और एक्सेलरेशन हमेशा परपेंडिकुलर होंगे, मतलब एक्सेलरेशन हमेशा into the toward the centre होगा, हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर यूनिफॉर्म में। The velocity vector of particle at a point is always along the tangent to the path of the particle at that point.
यहां याद रहे, इसने सर्कुलर मोशन नहीं बोला है कहीं भी। देखो इस स्टेटमेंट में खुद से मत अज्यूम कर लेना सर्कल। ये बोल रहा है कि velocity vector of a particle at a point is always tangential along the tangent to the path of the particle at that point. और ये सच है, ये ट्रू स्टेटमेंट है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये बेटा, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, हमेशा सही है। कैसा भी, जैसे मान लो मैंने कहा एक पार्टिकल ऐसे ऐसे रास्ते पे नाचता हुआ जा रहा है, तो यदि मुझे किसी पॉइंट पर यहां वेलोसिटी निकालनी है तो टेंजेंट बना दो, यहां वेलोसिटी निकालनी है टेंजेंट बना दो, यहां वेलोसिटी टेंजेंट बना दो, कहां भी जहां भी वेलोसिटी निकालनी है टेंजेंट बना दो। तो सर्कुलर मोशन है तो टेंजेंट बना दो, सर्कुलर नहीं है तो टेंजेंट बना दो, स्ट्रेट लाइन है तो टेंजेंट बनाने की जरूरत ही नहीं है, वो लाइन नहीं हो गई। तो पार्टिकल कैसे भी पाथ पे चल रहा है, हमेशा पाथ के टेंजेंशियल उसकी वेलोसिटी होगी हमेशा, ठीक है ना। याद रखने वाले बहुत अच्छा स्टेटमेंट है, तो ये सही है। फिर थर्ड पॉइंट कह रहा है the acceleration vector of particle in uniform, देखो इसने यूज किया uniform circular motion, averaged over one cycle is a null vector. Average acceleration क्या होता है? Delta v by delta t. अब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन मतलब स्पीड कांस्टेंट, यहां से चला स्पीड v थी, जब घूम के पूरा एक चक्कर आएगा वापस से स्पीड इधर ही v हो जाएगी। तो देखो पहले भी वेलोसिटी यही थी, स्पीड और मैग्नेटिक डायरेक्शन दोनों, और बाद में भी एक चक्कर के बाद यही है। तो चेंज इन वेलोसिटी जीरो, ना मैग्नीट्यूड बदला ना डायरेक्शन, एक पूरे चक्कर में। तो एवरेज क्या हो जाएगा? जीरो। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में पूरे एक चक्कर में एवरेज एक्सेलरेशन जीरो आएगा। तो ये स्टेटमेंट क्या है? ट्रू है, ट्रू। पर याद रहे बेटा, यदि यूनिफॉर्म वर्ड यूज नहीं करता तो ये भी गलत हो जाता, ये भी गलत हो जाता, ठीक है। तो यूनिफॉर्म वाली चीज को ध्यान दे करके पढ़ना चाहिए, ठीक है। मजा आया? बता, मजा आया? चल आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को मैं देखो, क्वेश्चंस का मजा तभी आएगा जब तुम आराम से पोज करोगे, समय लेकर के अपना उस क्वेश्चन को सोल्व करोगे। ये देखो रिकॉर्डेड वीडियो दे रहा हूं तो मैं तुम्हें टाइम नहीं इस वीडियो के साथ दे रहा हूं, टाइम तुम्हें पोज करके ही करना पड़ेगा, क्योंकि यदि मैं टाइम दूंगा, ऐसे मैं खड़ा होकर के वेट करूंगा क्वेश्चन को सोल्व करो, तो उसमें वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, ठीक है ना। तो आप खुद से इसको एक बार पोज करें और फिर क्वेश्चंस को सोल्व करें और फिर आगे वीडियो को बढ़ाएं और फिर आंसर देखें, और उसके कंसेप्ट को जरूर समझें कि मैं किस तरीके से सोल्व कर रहा हूं चीजों को। चलो For a particle performing uniform circular motion, choose the correct statement from the following. देखो इसने बोला है, ये बातें पकड़ लेनी चाहिए पहली बार में, ठीक है ना। आदत डालो अपनी कि अच्छा ऐसे जो पॉइंट तुम्हें अलग लगे यार ये वाली, हाँ इसको थोड़ा सा अंडरलाइन कर लो ताकि दिमाग में रहे। मैग्नीट्यूड ऑफ पार्टिकल वेलोसिटी मतलब speed remains constant. Uniform circular motion में स्पीड कांस्टेंट रहती है, सही बात है, इसने करेक्ट पूछा है तो सही बात है, स्पीड कांस्टेंट रहती है। Particle velocity remain directed perpendicular to radius vector. Circular motion कैसा भी हो उसमें पार्टिकल की वेलोसिटी रेडियस के परपेंडिकुलर होगी, सही बात है। Direction of acceleration keeps changing as particle moves, बिल्कुल सही बात है। एक्सेलरेशन की डायरेक्शन लगातार क्या होती जाएगी, चेंज। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है, सेंटर की तरफ डायरेक्शन चेंज होगी, ये बात भी सही है। Angular momentum is constant in magnitude but direction keeps changing. Angular momentum की डायरेक्शन हो सकता है अभी तुमने एंगुलर मोमेंटम ना पढ़ा हो, हो सकता है अभी तुमने एंगुलर मोमेंटम ना पढ़ा हो, तो एक्चुअल में एंगुलर मोमेंटम भी एक एक्सियल वेक्टर होता है और इसकी डायरेक्शन एक्सिस के अलोंग होती है। तो इसका angular momentum M V perpendicular into R, तो एम वी आर मैग्नीट्यूड है, लेकिन डायरेक्शन एक्सियल डायरेक्शन है, चेंज नहीं कर रही है। एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन चेंज, हाँ मोमेंटम होता सिर्फ तो उसकी डायरेक्शन चेंज होती वेलोसिटी के साथ, लेकिन एंगुलर मोमेंटम जो होता है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, यहाँ पे आई ओमेगा से लिखा जा सकता है, और ओमेगा जो है वो चेंज नहीं हो रहा है, ओमेगा जो है चेंज नहीं हो रहा है, ओमेगा एक्सियल डायरेक्शन में है और वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, मैग्नीट्यूड भी डायरेक्शन भी। तो ये गलत है, डायरेक्शन चेंज नहीं होगी, डायरेक्शन चेंजेस ये गलत है, ये गलत है, ठीक है। ये हमारा अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, वो नीट में देना होगा इसको, ऐसे सेम क्वेश्चन देना होगा, तो इसमें से बस इनकरेक्ट बोल देगा, कौन सा इनकरेक्ट है, आंसर डी आ जाए। ओके, ये करो, ये करो, इस क्वेश्चन को सोल्व करो भाई, इस क्वेश्चन को सोल्व करो। The coordinates of a moving particle at any time t are given by, ऐसा क्वेश्चन पूछा हुआ है नीट में। हाँ नीट में ये शायद मतलब कुछ वैल्यू दिया था उसमें, एग्जैक्ट ये नहीं था लेकिन ऐसा सेम ऐसा ही क्वेश्चन था, उसमें कुछ वैल्यू दे दी थी बस। इसमें x is equal to A T square और y is equal to B T square. Speed पूछा है बेटा, स्पीड जो है वो सीधा ऐड नहीं होती कि x की निकालो y की निकालो और सीधा ऐड कर दो। बेटा स्पीड होता है वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, और किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड के फॉर्मूले से निकाला जाता है। तो ध्यान से देखना यहां क्या होता है, वेलोसिटी निकालना है x डायरेक्शन की तो वो आएगा dx by dt, इसका डिफरेंशिएशन, तो ये आएगा 2at, और y में जो वेलोसिटी है वो आएगा dy by dt, ये आएगा 2bt, ये y में वेलोसिटी है। तो नेट वेलोसिटी निकालने के लिए याद रखना बेटा, सीधा ऐड नहीं करते, vx प्लस vy नहीं करते, ये गलत है। नेट वेलोसिटी निकालने के लिए root over vx square plus vy square, एक वेलोसिटी x में एक y में वेक्टर एडिशन किया जाता है। तो यहां आएगा रूट ओवर टू ए टी का स्क्वायर प्लस टू बी टी का स्क्वायर। तो यहां से क्या कॉमन आएगा, टू टी कॉमन आ जाएगा, टू टी कॉमन आ जाएगा, रूट हट जाएगा और यहां a square plus b square आ जाएगा। Two T root over a square plus b square. मेरे ख्याल से बी आंसर है, मेरे ख्याल से बी आंसर है। देखो देखो अच्छा क्वेश्चन है, ब-, ब-, बड़ा आसान क्वेश्चन, लेकिन गलत करते हैं बच्चे इसमें, पता है सीधा ऐड कर देते हैं। स्पीड सीधा ऐड नहीं होती है, एक्स में दो वाई में तीन तो नेट पांच नहीं होती है, रूट ओवर दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर नेट होती है। ठीक है, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, फोर्स, जो भी वेक्टर क्वांटिटी होती है ना उसके लिए ऐसा ही किया जाता है। नेक्स्ट ये क्वेश्चन करो, हाँ ये भी अच्छा क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल भी खूब ऐसा देखते होंगे, कहीं ना कहीं देखा होगा ऐसा। A hunter aims his gun and fires a bullet directly at monkey on a tree. एक पेड़ है, इसमें एक बंदर बैठा है, यहां बंदर है, ये बंदर, अब ऐसा ही बनाऊंगा मैं। यहां एक हंटर है जो इधर की तरफ गन फायर कर रहा है, ये ऐसे गन फायर कर रहा है, ठीक है, वो जस्ट इसकी तरफ गन फायर कर रहा है, जैसे ही फायर की उसने गन, उसी समय पे बंदर ने हाथ छोड़ दिए। At the instant the bullet leave the barrel of the gun, the monkey drops. तुरंत हाथ छोड़ दिए, उसने सोचा बच जाऊंगा, तो उसने बचने के लिए हाथ छोड़ दिए, तो वो नीचे गिरेगा। तो क्या लगता है बुलेट जाके उसको हिट करेगी हमेशा या नहीं करेगी? साइज इग्नोर करो, मान लो मंकी का साइज इग्नोर करना है, ठीक है ना, इग्नोर करना है, एग्जैक्ट उसने उसको पॉइंट कर रखा था, तो क्या कहते हो, हिट करेगी या नहीं करेगी? हिट करेगी, हमेशा करेगी। यदि उस मोमेंट में उसने छोड़ दिया, उसने गलती कर दी। यदि छोड़ने की बजाय वो ऊपर जंप कर जाता तो बच जाता, या लटका भी रहता तो शायद बच जाता, लेकिन छोड़ दिया, उसने गलती कर दी। क्यों? जैसे ही वो छोड़ेगा तो वो नीचे गिरेगा, थोड़ी देर बाद वो यहां कहीं होगा, और ये बुलेट भी सीधी नहीं जाएगी, ये भी ग्रेविटी में फॉल हो रही है, तो एक्चुअल में ये भी ऐसे रास्ते पे, मतलब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के कारण ये भी अलग रास्ते पे जाएगी, तो इसका भी एक्सेलरेशन नीचे जी और इसका भी एक्सेलरेशन नीचे जी, दोनों का जी एक्सेलरेशन हो जाएगा, तो रिलेटिव जीरो हो जाएगा। तो एक्चुअल में दोनों ही, मतलब जब भी छोड़ दिया ना उसने, तो पक्का है उसको हिट करेगी, चाहे बुलेट कितनी देर बाद आके हिट करे, लेकिन करेगी, ठीक है ना, कितना ही दूर से फायर क्यों ना किया हो, हम बाकी चीजें इग्नोर कर रहे हैं, तो बुलेट हिट करेगी। The bullet will never hit the monkey, नहीं, bullet will always hit the monkey, ये सही है। Bullet may or may not hit the monkey can't be predicted, prediction है हमेशा हिट करेगी। ऐसी सिचुएशन में, ऐसी सिचुएशन में उसको ऊपर जंप करना चाहिए था, ग्रेविटी बुलेट को नीचे ले जाती, वो ऊपर जंप करता, वो बच जाता, या वहीं भी लटका रहता तो शायद बच जाता, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, ये देखो, सोल्व करो इसे, फिर से एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। पता है एनसीईआरटी में क्वेश्चंस अच्छे हैं, टू द पॉइंट हैं, बट सारे अच्छे नहीं है। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस देखे, वो सारे एक्चुअल में नीट लेवल के नहीं है, उसमें अच्छे लेवल के क्वेश्चंस भी हैं, उनको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं क्योंकि उतना ज्यादा लेवल पे जाने की जरूरत नहीं है। पहले ही हम अच्छे लेवल तक के क्वेश्चन, मतलब नीट से ज्यादा जेईई मेंस तक के लेवल के क्वेश्चंस में यहाँ पे लेके आए।
A stone tied to the end of a string 80 centimeter long, अच्छा ठीक है, and whirled in a horizontal circle with a constant speed, ठीक है। If the stone makes 14 revolution in 25 second, okay, 14 revolution 25 second, 14 revolution in 25 second, तो वन रिवॉल्यूशन कितनी देर में होगा? 25 by 14 second, this will be our time period. एक रोटेशन का जो टाइम है वो ही टाइम पीरियड कहलाता है, ठीक है। What is the magnitude and direction of acceleration of the stone? ये टाइम पीरियड है। देखो वो फॉर्मूला एनसीईआरटी का, देखो कितना बढ़िया डिजाइन किया है। मैंने बोला था ना ये, ये वाला क्वेश्चन याद है, ये वाला देखो यहां पे था ये क्वेश्चन, अरे ये जो फॉर्मूला निकलवाया था अभी, आजा यार इतना क्या नौटंकी कर रहा है, ये रहा, ये फ्रीक्वेंसी के टर्म्स में, टाइम पीरियड के टर्म्स में निकाले फ्रीक्वेंसी, ये इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन डिजाइन किया। लेकिन तुम छोड़ो, ये फॉर्मूला याद नहीं है तुम्हें, तुम्हें सोल्व करना है तो कैसे सोल्व करोगे? टाइम पीरियड दे रखा है, अच्छा टाइम पीरियड से क्या निकाल सकते हो, ओमेगा निकाल सकते हो, अच्छा तो टाइम पीरियड होता है two pi by omega, time period होता है टू पाई बाई ओमेगा, तो ओमेगा हो जाएगा टू पाई बाई टी, तो ये आ जाएगा two pi by T, T आ जाएगा पच्चीस बटे चौदह आ जाएगा, ठीक है। तो चौदह दूनी अट्ठाईस बटे पच्चीस पाई, ये आ जाएगा एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा। अब हमें पूछा है एक्सेलरेशन। अब एक बात बताओ, यूनिफॉर्म कांस्टेंट स्पीड से घूम रहा है तो एक्सेलरेशन सिर्फ सेंट्रिपिटल होता है, जो उस पार्टिकल के पास एक्सेलरेशन है वो सिर्फ सेंट्रिपिटल है और वो आर ओमेगा स्क्वायर होगा। आर तो क्या है, रेडियस तो 80 सेंटीमीटर, उसको मीटर में बदल लो, 0.8 मीटर इंटू ओमेगा क्या है, 28 पाई बटे 25 का स्क्वायर। डाटा थोड़ा अजीब सा है, डाटा थोड़ा अजीब सा है, हम आंसर नहीं निकाले पूरा सोल्व करके, बट सोचो ऐसा क्वेश्चन सीधा आ सकता है भाई, मैं बोल रहा हूं सीधा उठ के आ जाएगा, कुछ वैल्यू चेंज कर देगा ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए। बिल्कुल पूछेगा, एक आसान क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से पूछा हुआ। टाइम पीरियड निकालो यहां से, वहां से ओमेगा आएगा, वहां से सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन आएगा और वो ही नेट हो जाएगा। डायरेक्शन हमेशा सेंटर की तरफ, डायरेक्शन हमेशा सेंटर की तरफ, हमेशा। सो ठीक है, नाइस क्वेश्चन अगेन, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत अच्छे। ये करो, ये क्वेश्चन एक्चुअल मैं तुम्हें कुछ फील दिलाने के लिए लेके आया हूं, कुछ फील दिलाने के लिए। An aircraft execute a horizontal loop of radius 1 kilometre, it means 1000 metre, ये है रेडियस, ठीक है, विद स्पीड 900 किलोमीटर पर आवर। तो v is 900 kilometre per hour को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आएगा 100, ये आएगा 2, नौ दूनी अठारह, तो ये आएगा दो पचास, पचास पांच पांच पच्चीस, ढाई सौ मीटर पर सेकेंड, ढाई सौ मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी आ गई, स्पीड आ गई। Compare the centripetal acceleration with acceleration due to gravity. ध्यान से सुनना, जब एक पार्टिकल सर्कुलर मोशन करता है, जब एक पार्टिकल सर्कुलर मोशन करता है, देखना कुछ चीजें सीखनी होती हैं यहाँ पे, ये है, ये इधर जा रहा है, इधर स्पीड v से, तो इसका जो एक्सेलरेशन होता है वो सेंटर की तरफ होता है, नीचे की तरफ एक्सेलरेशन AC, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। बताओ कितना होगा? AC is equal to हो गया v square by r, v है ढाई सौ इंटू ढाई सौ, स्क्वायर किया तो दो बार ढाई सौ अपॉन r हो गया हजार, ये आएगा चार, एक सौ पच्चीस बटे दो, कितना आ गया, छह दो बारह, साढ़े बासठ है ना, sixty two point five metre per second square. और जी क्या होता है? जी होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, मतलब जी से मच मच हायर एक्सेलरेशन, लगभग छह गुना, लगभग छह गुना, उससे भी ज्यादा एक्सेलरेशन, समझ रहे हो? एक्चुअली मैं क्लास में मैं पढ़ा रहा था तो एक क्वेश्चन करवा रहा था मैं कि एयरक्राफ्ट, एक पायलट जो है एरोप्लेन को ऐसे घुमा के लेके जा रहा है, ठीक है, तो वहां बच्चे ने बोला कि सर जब पायलट ऐसे घुमा के ऊपर लेके जा रहा है तो वो पायलट गिरता क्यों नहीं है और सीट उसको पुश क्यों कर रही है? तो मैंने बोला बेटा देखो बच्चों को क्या लगता है एक्चुअल में कि <clears throat> गिरना मतलब एक्सेलरेशन जी। अरे मैंने कहा भाई गिरना नहीं, ये उससे भी ज्यादा एक्सेलरेशन रखता है, मतलब गिरना तो फिर भी आसान काम है, उससे भी बुरी चीज है ये तो, उससे भी ज्यादा एक्सेलरेशन है। गिरने में तो फिर भी एक्सेलरेशन 9.8 होता, सर्कुलर मोशन में एक्सेलरेशन देखो 62.5 मीटर, गिरने से भी बुरा हो रहा है ये तो।
गिरने में तो फिर भी इतना ही एक्सेलरेशन नीचे होगा, यहाँ इस, इससे ज्यादा है। लेकिन इसके पास एक एडवांटेज क्या है, इस वेलोसिटी है ये, तो ये वहीं का वहीं ना गिर करके सर्कल में घूम रहा है, लगातार एक फोर्स लग रहा है। यदि फोर्स नहीं लगता तो प्रोजेक्टाइल मोशन हो जाता। तो गिरने से भी ज्यादा एक्सेलरेशन इसको चाहिए सर्कल में घूमने के लिए, ठीक है ना। गिरना मतलब वो उस पर तो प्रोजेक्टाइल मोशन हो जाता, तो जी से ज्यादा। इसीलिए पता है पायलट, अ, जो होते हैं उनको डी-, अ, थोड़ा एक्चुअल में जितना ज्यादा हमें एक्सेलरेशन मिलता है उसे हम एक्चुअल में थ्रस्ट से बोलते हैं कि भाई, अ, ज्यादा थ्रस्ट है, ज्यादा एक्सेलरेशन है। तो बहुत ज्यादा एक्सेलरेशन होगा तो सहन भी नहीं कर पाते, उनको सीट के ऊपर बहुत दबाव महसूस होता है, उनके सूट बनाए जाते हैं प्रॉपर इस तरीके से ताकि वो प्रॉपर उस दबाव को सहन कर सके। इतना आसान नहीं है। हम तो सोचते हैं कि यार घूमने में क्या दिक्कत है, एयरक्राफ्ट ये ये ये, इतना आसान नहीं है। कई बार इतना शार्प टर्न लेते हैं कि उनको बेहोश तक हो जाते हैं। हाँ, इतना ज्यादा थ्रस्ट उनको, उनसे सह-, शरीर से सहन ही नहीं हो रहा तो बेहोश तक हो जाते हैं, उनको तैयार किया जाता है उस चीज के लिए। किसी मूवी में ऐसा देखा है कोई सीन? देखा है तो कमेंट्स में बताओ किस मूवी में ऐसा कोई सीन है जिसमें एक, उनको, हॉलीवुड मूवी है ये, कुछ पहाड़ी को ऐसे क्रॉस करना होता है उल्टा होकर के, तो इतना ज्यादा एक्सेलरेशन लेते हैं कि वो बेहोश हो जाते हैं बहुत ज्यादा। उसकी ट्रेनिंग दी जाती है उनको ताकि बेहोश ना हो। याद आ रहा है कोई मूवी का सीन? मुझे नाम नहीं याद आ रहा, आप कमेंट में बताएँगे यदि याद है तो, वरना कोई बात नहीं, देखना नहीं है, ढूंढना नहीं है उसको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, इस पे, इस क्वेश्चन पे आ जाओ। For any arbitrary motion in space while, uh, which of the following relation are true? सही स्टेटमेंट छांटना है। आर्बिट्री मोशन मतलब कैसा भी मोशन हो सकता है। चलो क्या कहते हो? एक्चुअली में ये क्वेश्चन मैं इसलिए लिया कि बहुत से बच्चे क्या कहेंगे कि ये देखेंगे एवरेज वेलोसिटी, ये टी वन पे, ये टी टू पे बाई टू। बेटा याद रखना average velocity initial plus final by two जो फॉर्मूला है ये only for uniformly accelerated motion, uniformly accelerated motion सिर्फ एक कांस्टेंट होता है तब होता, आर्बिट्री मोशन के लिए नहीं होता, हमेशा सही नहीं है। बस इसलिए हम बच्चे क्या करते हैं, अच्छा initial plus final by two average, A option tick करके आगे बढ़ गए, वो हमेशा सही नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए सही है। तो हमेशा क्या सही है? हमेशा सही है एवरेज वेलोसिटी होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, और डिस्प्लेसमेंट होता है final position minus initial position upon time, delta T.
तो ये सही स्टेटमेंट है B, R T two minus R T one upon T two minus T one, तो बी सही जवाब है। ऐसे किसी टाइम टी पर वेलोसिटी, ये भी गलत है, ये भी सिर्फ यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए वैलिड है। और R T position R naught plus V naught T plus half A T square, ये भी हमेशा सही नहीं है, ये भी यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए सिर्फ एक कांस्टेंट के लिए वैलिड है तीनों फॉर्मूले। वो कोई जनरल मोशन बोल रहा है तो उसके लिए बी वाला ऑप्शन सही है, सही रिलेशन सिर्फ बी वाला, ठीक है, ध्यान रखना। अच्छे तरीके से डिजाइन करके पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलो और बात करते हैं, एक ये क्वेश्चन देखो, एक ये क्वेश्चन देखो। A particle describe uniform circular motion in a circle of radius 2 meter with the angular speed 2 radian per second omega. अच्छा, the magnitude of change in velocity, change in velocity. देख एक तो फॉर्मूला बताता हूं तेरे को इन जनरल, बाद में बताऊंगा, चलो पहले ये क्वेश्चन कर देते हैं। बेटा एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में 2 मीटर रेडियस है और स्पीड, एंगुलर स्पीड ये है, the magnitude of change in velocity पूछा है 90 डिग्री में। तो देखो एक्चुअल में यहां जब होता है तो उसकी स्पीड v इधर है, यूनिफॉर्म एंगुलर स्पीड तो यूनिफॉर्म स्पीड होगा। V निकाल दूं कितना होगा, v is equal to होगा r omega, तो v is equal to होगा r है 2, ओमेगा b है 2, 4 मीटर पर सेकेंड होगा, ठीक है। 90 डिग्री रोटेट करने के बाद इसकी स्पीड जो होगी वो यहां ऐसे हो जाएगी, स्पीड अभी भी v रहेगी। लेकिन यदि मैं बात करूं वेलोसिटी, चेंज इन वेलोसिटी पूछा है, तो देखो बेटा इनिशियल वेलोसिटी जो है वो v इधर है और फाइनल वेलोसिटी भी v है उधर 90 डिग्री पर, तो डेल्टा v का मैग्नीट्यूड जो आएगा वो आएगा root over v1 square plus v2 square minus two V one V two cos theta, और थीटा यहां 90 डिग्री है, तो ये टर्म तो हो जाएगी जीरो। तो जब भी दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं तो चेंज होता है v initial का स्क्वायर प्लस v final का स्क्वायर, ये तो ये आएगा root over v square plus v square, तो ये आएगा रूट टू we. तो डेल्टा v का जो मैग्नीट्यूड है बेटा वो root two times of v, v कितना है 4 मीटर पर सेकेंड, चार रूट दो मीटर पर सेकेंड आंसर आ जाएगा, चार रूट दो। कुछ गड़बड़ कर दिया हमने, देखो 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 देखो, कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं है। पाई बाई, अच्छा हो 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 हो, अरे यार पाई बाई टू सेकंड है, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, पाई बाई टू सेकंड है, ओहो हाँ टाइम दे रखा है भाई ये टाइम, तो थीटा जो है वो होता है ओमेगा टी, ओमेगा है दो, टाइम है pi by two, two two cancel, pi radian, pi radian, theta pi है भाई, पाई है, पाई है मतलब 180 घूम गया। इतना कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, फिर तो और आसान हो गया, इतना कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, फिर तो और आसान हो गया। पाई घूम गया, पाई घूम गया तो यहां आ गया। भाई मेरी तरह थोड़ा लापरवाही मत किया करो आप भी, देखो गलती हो जाती है, मैंने सेकंड पे ध्यान नहीं दिया, मैंने सीधा इसको एंगल समझ लिया। कभी होता है ना कि कोई चीज होती है, अच्छा ये, ये कर दे, तो थोड़ा सा ध्यान रखे भाई, देखो हो जाती है, पर सिली मिस्टेक्स हो जाती है, बट अवॉइड करने की कोशिश करें। तो यहां ये, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, पहले वी ऊपर फिर वी नीचे, तो डेल्टा वी एक्चुअल में टू वी हो गया, टू we, पहले वी ऊपर नीचे फिर वी, तो चेंज जो है वो टू we का हो गया, पहले ऊपर वाली खत्म हुई होगी फिर नीचे की तरफ वी आई होगी। स्पीड में जीरो चेंज है, वेलोसिटी में टू we का चेंज है, तो टू we तो कितना आ जाएगा, आठ मीटर पर सेकेंड, आंसर सी आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, सी आठ मीटर पर सेकेंड। ठीक है, देखो यहां मेरे को माइनस वन मिल जाता यदि ऑप्शन चार रूट दो होता तो, चार रूट दो नहीं है तो मेरा माइनस बच गया, मैंने दोबारा ध्यान दे लिया। ठीक है, किस्मत अच्छी है मेरी, पर जरूरी नहीं है आप लोगों की अच्छी हो, तो ध्यान देख के काम करो भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, रिवर वाले प्रॉब्लम करते हैं। देखो ये भी अच्छी प्रॉब्लम है, मतलब रिवर वाली प्रॉब्लम में ये एक प्रॉब्लम से उसने काफी कुछ कवर करने की कोशिश की है। बोल रहा है river is flowing due east with speed three metre per second, river इधर थ्री से चल रही है। Swimmer can swim in still water at a speed four, swimmer चार रख सकता है। पहला, if swimmer start swimming due north, मतलब इधर की तरफ, what will be his resultant velocity. बड़ा आसान, बड़ा आसान, हलवा हो गया ये तो। अरे देखो, जब ये आज स्विमर इधर की तरफ तैरना चाहेगा तो इधर तैरेगा, तो इधर तो इसकी चार होगी, लेकिन रिवर इसको इधर की तरफ भी वेलोसिटी देगी, तीन मीटर पर सेकंड रिवर इसको दे देगी, तो इसकी जो नेट आ जाएगी वो इधर की तरफ आएगी, और ये नेट जो होगी, ये नेट आ जाएगी रूट ओवर तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा पांच मीटर पर सेकंड।
डायरेक्शन, एंगल भी निकालना है तो एंगल भी निकाल देंगे। रिवर फ्लो से एंगल निकालना है थीटा, तो टेन थीटा लिखेंगे परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो यहां से थीटा आ जाएगा 53 degree from the direction of river flow, from the direction of river flow. पूछा हुआ क्वेश्चन, हाँ इस टाइप के क्वेश्चन पूछे हुए हैं नीट में भाई, ठीक है ना। देख लो एनसीईआरटी पे क्वेश्चन आ रहे हैं सीधे, ज्यादा कुछ फालतू के कॉम्प्लेक्स करने की जरूरत नहीं है। देखो इसी का सेकंड पार्ट, इसका सेकंड पार्ट पूछ रहा है, सोल्व करो इसको, चलो सोल्व करो। If he want to start from point A on the south bank and reaches opposite point B on the north bank, which direction should he swim? Which direction should he swim? तो देखो बेटा, यदि यहां से यहां पहुंचना चाहता है तो उसको इस परपेंडिकुलर से किसी एंगल पे तैरना पड़ेगा उधर की तरफ, ताकि रिवर कुछ इधर दे और इसकी वेलोसिटी के दो कंपोनेंट में एक वो कैंसिल हो जाए। और ये रिजल्ट याद रखते हैं, इसको हम वीएम बोलते हैं और ये एंगल थीटा है। तो बेटा ये फॉर्मूला तो याद ही रखते हैं इसके लिए। साइन थीटा जो होता है ना, साइन थीटा वो छोटी वेलोसिटी अपॉन बड़ी, हमेशा रिजल्ट ये आता है कि परपेंडिकुलर के साथ जो थीटा है उसमें साइन थीटा हमेशा वीएम और वीआर में से जो छोटा है उसको ऊपर, जो बड़ा है उसको नीचे। छोटा कौन है यहाँ पे? वीआर तीन, छोटी वेलोसिटी अपॉन बड़ी वेलोसिटी वीआर बाई वीएम। ये रिजल्ट याद रखना हमेशा, चाहे कोई भी कम हो कोई भी ज्यादा हो, फॉर्मूला हमेशा छोटा अपॉन बड़ा लगाते हैं। तो वीआर है तीन, वीएम है चार, तो साइन थीटा आ गया तीन बटे चार, तो इसका मतलब थीटा जो है ये है thirty seven degree from the perpendicular, from the, from A B. लेकिन आंसर जो है वो रिवर फ्लो से देता है, मोस्टली आंसर रिवर फ्लो से देता है। तो फ्रॉम रिवर फ्लो, देखना रिवर फ्लो से मोस्टली वो रिवर फ्लो से ही पूछेगा। एंड थीटा जो है एंगल आ जाएगा 90 प्लस 37, ये आएगा 127, मतलब रिवर फ्लो से 127 डिग्री पे तैरेगा। What will be his resultant speed, net क्या होगा निकाल लो। इसके पास एक तो रिवर की होगी 3 मीटर पर सेकेंड और इस परपेंडिकुलर के साथ इधर की तरफ 37 डिग्री पर इधर की तरफ है 4 मीटर पर सेकेंड। 4 है ना 5 है, कितना था भाई?
तीन बटे चार है ना, चार ही है ना, हाँ तीन बटे चार, फिर तो एंगल कुछ अलग आएगा भाई, ये सैंतीस नहीं आएगा, हाँ ये सैंतीस नहीं आएगा भाई, सैंतीस नहीं आएगा भाई, सैंतीस नहीं आएगा भाई, इसको तो निकाल नहीं सकते, तीन बटा पांच समझ रहा हूं मैं, देखो कितनी सिली मिस्टेक कर रहा हूं। थीटा यहां पे आएगा sine inverse three by four, अरे वो तो टेन थर्टी सेवन होता है, ये तो साइन थर्टी सेवन थोड़ा है, वो तो तीन बटा पांच होना चाहिए था, ठीक है ना, लेकिन यहां तो चार दे रखा है स्विमर की, देख रहे हो गड़बड़ करवा रहा है हमसे, ये हमसे गड़बड़ करवा रहा है भाई, लेकिन हम संभल गया पहले ही। देखो थीटा ये आएगा from perpendicular, from A B, तो रिवर फ्लो से जो आंसर आएगा from river flow, from river flow, river flow क्या जाएगा 90 plus sine inverse three by four. कितने लोगों ने से बताना ये गलती की है, हैं सर? हम तो सोल्व ही नहीं कर रहे, हम तो देख रहे हैं वीडियो, हम गलती काहे करेंगे, सच बात है ना। अरे मैं जानता हूं। तो इसके दो कंपोनेंट करो, ठीक है, फिर तो सैंतीस नहीं आएगा, ये एंगल कुछ अजीब सा होगा। अब देखो इसको सोल्व नहीं करना पड़ेगा, वैसे ही काम बन जाएगा। देखना ये एंगल थीटा है, मुझे नहीं पता, लेकिन ये थीटा कुछ ऐसा होगा कि इसके दो कंपोनेंट हो, एक इधर और एक इधर। ये वाला कंपोनेंट तो तीन होना ही पड़ेगा ताकि ये इससे कैंसिल हो। अरे तभी तो इधर जाएगा। देखो ना, he want to go from A to B, इधर जाना चाहता है, तो इसकी वेलोसिटी का ये कंपोनेंट इसको कैंसिल करना चाहिए, तो इसका मतलब इधर का कंपोनेंट तीन आना चाहिए, इधर का तीन कैंसिल हो जाएगा, तो चार का इधर तीन आएगा, तो ये क्या आएगा, ये क्या होगा, ये क्या होगा, कैसे निकालें? देख कोई साइन थीटा थीटा कुछ नहीं निकालना, तो एक, एक काम कर, v और तीन का रिजल्टेंट चार हो भाई, चार के दो कंपोनेंट हैं, एक तीन और एक v, मुझे v निकालना है, मैं क्या करूं उल्टा समझ, v और तीन का रिजल्टेंट चार होगा, तो क्या लिखेगा, चार is equal to root over v square plus three square लिखेगा या नहीं? तो ये आएगा चार चौक सोलह, ये आएगा we square, ये आएगा नाइन, तो v square is equal to आएगा सेवन, तो v is equal to आएगा root seven metre per second net होगी, root seven metre per second होगी नेट।
ठीक है, तो एक्चुअल में यदि इधर जाना होता है तो इसका कंसेप्ट क्या होता है, इसकी वेलोसिटी को ऐसे एंगल पे रखो जिस एंगल पे ये वाला कंपोनेंट रिवर को पूरा कैंसिल कर दे, तो फिर नेट ये इसकी इधर आ जाएगी और इसको रिवर क्रॉस करवाएगा ऐसे जस्ट ए बी के रास्ते से। तो जब ये कंपोनेंट तीन है तो दूसरा मान लो वी है, तो वी और तीन का नेट आ जाएगा चार, वहां से वी आ गया रूट सेवन। ठीक है, देख लो भाई कुछ गड़बड़ नहीं है ना। अच्छा क्वेश्चन है, मतलब अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। ओके, एक क्वेश्चन ये, एक क्वेश्चन ये, आ जाओ। The position vector of a particle is, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक्चुअल में सर्कुलर मोशन का मुझे सबसे प्यारा क्वेश्चन लगता है, सबसे प्यारा क्वेश्चन सर्कुलर मोशन, ठीक है ना। पहले कभी पुराने साल के पेपर में ये पूछा हुआ है, नीट में, जेई में तो कई बार पूछा हुआ है इसको। अच्छा क्वेश्चन है, देखना एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है, अब ये दे नहीं रखा इसमें, कहीं नहीं दे रखा सर्कल में घूम रहा है। मैं तुम्हें सिर्फ एक विजुलाइज करो, चलो विजुलाइज छोड़ो, ये लो, हम नहीं कर रहे विजुलाइज, पहले सोल्व करते हैं, क्योंकि हम तो एग्जाम में बैठे हैं, हमें थोड़ा ना पता है सर्कल से सोल्व करना है, हम कैसे सोल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, हमें तो सर्कल का नाम ही नहीं लिया, पोजीशन वेक्टर दिया है, तो हम कैसे करेंगे। देखो आर दे रखा है क्या, A cos omega t I cap plus A sine omega t J cap, ठीक है। वेलोसिटी के बारे में पूछा है, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे velocity, D R by D T से इसको डिफरेंशिएट करेंगे, बोल हाँ करना। कोस का डिफरेंशिएशन क्या होगा, माइनस साइन, तो ये आएगा minus A sine omega t, और ओमेगा टी का फिर करोगे तो ओमेगा और बाहर आएगा, तो ओमेगा बाहर आ जाएगा आई कैप, और यहां साइन का हो जाएगा कोस, तो ये हो जाएगा plus A omega cos omega t J cap. तो बोल रहा है कि वेलोसिटी पार्टिकल की किधर की तरफ है, वेलोसिटी पार्टिकल की किधर की तरफ है, towards the origin, directed away from origin, parallel to position vector, perpendicular to position vector. Parallel to position vector, perpendicular to position vector. मेरा दिमाग पहले इन दोनों चीजों पे घूमा, Parallel to position vector perpendicular, क्योंकि मुझे देखो ओरिजिन के रेस्पेक्ट में थोड़ा बाद में समझूंगा, पहले मेरा दिमाग सी और डी में घूम रहा है। क्यों? क्योंकि वो मैं कर सकता हूं। कैसे? ये आर वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर, मुझे पता करना है कि क्या आर वेक्टर और वी वेक्टर पैरेलल है। पैरेलल के कैसे पता करते हैं? आई कैप के कोफिशिएंट का रेशियो और जे कैप के कोफिशिएंट का रेशियो सेम आए तो पैरेलल है। क्या सेम आएगा? ये कोस अपॉन साइन, ये साइन अपॉन कोस, ये निगेटिव ये पॉजिटिव, सेम तो नहीं है, सेम तो नहीं है, मतलब पैरेलल नहीं है। अच्छा, तो परपेंडिकुलर हो सकते हैं। कैसे चेक करते हैं परपेंडिकुलर? यदि परपेंडिकुलर हुए तो v vector dot r vector zero आना चाहिए। यदि परपेंडिकुलर हुए तो v डॉट आर क्या आना चाहिए? जीरो। तो v डॉट आर निकाल, दोनों का डॉट कर, तो ये प्लस का ये माइनस का, तो माइनस का a square omega sine omega t cos omega t. I cap के कोफिशिएंट को आई कैप से, आई कैप हट गया, फिर जे कैप के कोफिशिएंट को जे कैप से, ये आएगा प्लस का a square omega sine omega t cos omega t. ध्यान से देखोगे तो जीरो आ गया, देख देख जीरो आ गया, जितना ये माइनस उतना ये प्लस, मतलब v डॉट आर जीरो है। और क्या चाहिए भाई? मतलब v vector is perpendicular to r vector, position vector के परपेंडिकुलर है, यही आंसर आ गया। एक्चुअल में क्या होता है, सच्चाई बताऊं, इसका पीछे का पार्टिकल का मोशन क्या होता है? Circular motion. एक्चुअल में पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा होता है, याद रखना इस सिचुएशन में, इस पोजीशन वेक्टर में। और ओरिजिन है इसका सेंटर, ओरिजिन होता है सेंटर, ठीक है। अब देखो, जब पार्टिकल ए रेडियस का सर्कल कर रहा है, रेडियस क्या है? ए, तो जब पार्टिकल यहां से थीटा एंगल पे घूम चुका होता है, थीटा एंगल पे, तो ये पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर है, दिस इज आर वेक्टर। इसको आर वेक्टर को लिख के देखें, ये रेडियस है ए, ए का कोस ए का साइन, ये है एक्स डायरेक्शन, ये है वाई डायरेक्शन। तो इस सिचुएशन में आर वेक्टर लिखेगा तो ए कोस थीटा आई कैप और a sine theta J cap. क्या ये ही लिखा है? क्या ये ही लिखा है? थीटा ओमेगा टी है। तो एक्चुअल में ये जो पोजीशन वेक्टर है एक सर्कुलर मोशन वाले पार्टिकल का होता है, याद रखना। बिना उसके भी सोल्व तो हो जाएगा, लेकिन यदि तुम ये याद रखोगे तब तो हलवा चीज है, कुछ करना ही नहीं है। कैसे? एक सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी टेंजेंशियल होती है, एक्सेलरेशन सेंट्रिपिटल होता है। ले वेलोसिटी बोले आर के परपेंडिकुलर, आर के परपेंडिकुलर। अब देख, डायरेक्टेड टुवर्ड्स ओरिजिन ना, आ, इसके परपेंडिकुलर, ओरिजिन की तरफ नहीं है। तो पहला गलत, दूसरा गलत, तीसरा गलत, चौथा आंसर। यदि मुझे पता है कि ये पोजीशन वेक्टर एक सर्कुलर मोशन करते पार्टिकल के हैं, ठीक है ना, तो मतलब ये हमें पता होना चाहिए कि ये जो है आर कोस थीटा, एक्स में तो i cap, r sine theta J cap, तो ये पोजीशन वेक्टर है। इसमें अगला क्वेश्चन क्या पूछता है कि एक्सेलरेशन किधर है। तो अब यदि मुझे सर्कुलर मोशन का आइडिया होगा तो सोल्व नहीं करना, सीधा क्या कहूँगा, एक्सेलरेशन सेंट्रिपिटल, और centripetal acceleration towards the centre, centre origin है तो तुरंत आ जाएगा डायरेक्टेड टुवर्ड्स the origin, सीधा directed towards the origin, solve ही नहीं करना, सीधा answer directed towards the origin. तो ये चीजें ध्यान रखने का मतलब, ऐसे क्वेश्चंस यदि एक बार किया हुआ होगा तो ऑप्शन देख के तुरंत आंसर टिक करोगे, ऐसे डिफरेंशिएट करके सोल्व करना वो जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सीधा आंसर आएगा। तो ये जो ये है ना, ये ध्यान रखने वाली चीज है बेटा, ये ध्यान रखने वाली चीज है कि ये जो पोजीशन वेक्टर है एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में करते हुए पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर है, जिसकी रेडियस है ए और एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा। याद रखना दोनों प्लस होने चाहिए, लेकिन ये भी प्लस का, ये भी प्लस का, ठीक है ना, तब होगा। ओके चलो लास्ट, छोटी छोटी मगर मोटी बातें। मतलब मैंने क्या किया है, प्रोजेक्टाइल मोशन, सर्कुलर मोशन की जो की पॉइंट्स है, जो छोटी छोटी बात लगती है बेसिक से, लेकिन जिनसे सीधे क्वेश्चन बनते हैं, तो वहाँ से मैंने NCERT की लाइन से क्वेश्चंस बनाए। तो अब आपके सामने कुछ क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है ना, और इन क्वेश्चंस को आपको with in time limit answer देना है। तो कॉपी पेन लेके बैठ जाओ, तुम्हारे को हर क्वेश्चन पे 30 सेकंड मिलेंगे, हर क्वेश्चन पे 30 सेकंड मिलेंगे। मैं हर 30 सेकंड में क्वेश्चन बदलूँगा, बीच में सॉल्यूशन नहीं करूँगा। 6 क्वेश्चन आएँगे, 3 मिनट हो गई, 3 मिनट का टाइमर स्टार्ट करूँगा। Timer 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 timer, आ, ये रहा, ठीक है ना। देखो मेरे साथ साथ सोल्व करना है भाई, तब मजा आएगा। आ, ये 3 मिनट का करना है ना, ये लो 1 2 3, 3 मिनट का है। ओके हाँ, मैं इसे स्टार्ट करूँगा और इसको आगे पीछे कर सकते हैं, हाँ ठीक है। और हर 30 सेकंड पे मैं चेंज कर दूँगा बिना बोले। तुम अपने आंसर को साइड में लिख लेना और लास्ट में मैच करेंगे, ठीक है ना। क्लियर? रेडी? रेडी? स्टार्ट किया जाए। Your time start now. ये लो, पहले सोल्व हो जाता है कोई बात नहीं, अपना टाइम बचा हुआ मान सकते हो तुम, फिर सही हो। तीस सेकंड मैक्सिमम टाइम दिया है मैंने, पर गलत मत करना, क्रॉस चेक कर लो। टाइम ओवर हो गया था, चलो इस बार बोल दूंगा पांच सेकंड पहले। पांच सेकंड बचे हैं भाई, ट्राई करो। Five second, five second, do it. Five second, last question.
Time over, time over. आ जाओ इधर। अब अब मैं सबके आंसर बताऊंगा, आपको चेक करना है कितने आपके सही थे कितने गलत। मतलब आपको चलो <clears throat> 6 में से कितने, जैसे 6 आउट ऑफ 6 सही है तो सिक्स बाई सिक्स, फाइव सही है तो फाइव बाई सिक्स, फोर सही है तो फोर बाई सिक्स। कमेंट्स में अपने आंसर जरूर बताना। तो मैं देखना चाहता हूं कितने लोगों ने इस टेस्ट को अटेम्प्ट किया है, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो रास्ते में ही साथ छोड़ देते हैं। तो कितने लोगों ने लास्ट तक इस वीडियो को देखा है ये भी मैं यहाँ पे चेक करूंगा भाई, ठीक है, कमेंट्स के थ्रू। तो कमेंट्स में अपना बताना कितने मार्क्स तुम्हारे बने हैं, 4 सही हैं, 5 सही हैं, 2 सही हैं, 1 सही है, कितना। चलिए पहला क्वेश्चन था, कितने for angle this projectile has maximum range. Maximum range कब होगी? 45 डिग्री पर, and it is equal to 45 मतलब पाई बाई 4, या तो इन दोनों में से। और रेंज क्या होती है? U square sine, U square sine two theta, sine two theta 1 हो जाता है बाई जी, तो ये आंसर आ गया लो सी, ठीक है। 45 पर u square by g, sine two theta 1 हो जाता है। At the top of trajectory of projectile the acceleration is, acceleration हर जगह जी होता है, मैक्सिमम मिनिमम कुछ नहीं। टॉप ऑफ द ट्रेजेक्टरी पर एक्सेलरेशन, अरे कहीं भी जी होता है, गलत किया है या सही किया देख लो, जी होता है हर जगह। Which of the following is an essential condition for horizontal component of projectile to remain constant? Horizontal constant कब रहेगा? Acceleration due to gravity should be exactly constant. ये क्या मतलब है? वर्टिकल में चाहे चेंज हो, वर्टिकल में यदि जी चेंज भी हो जाएगा तो हॉरिजॉन्टल पे कोई फर्क नहीं डाल सकता। केस क्या है? हॉरिजॉन्टल में कोई एक्सेलरेशन नहीं आना चाहिए, चाहे वर्टिकल में कांस्टेंट हो या ना हो। एंगल ऑफ प्रोजेक्शन 45 बकवास, there should be no air resistance, ये सही बोल रहा है, ये कंडीशन है, एयर रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए, वो चेंज कर देता है स्पीड को। बाकी एक्सेलरेशन ऑफ ग्रेविटी चेंज भी हो जाएगा तो भी उससे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की वेलोसिटी पे फर्क नहीं पड़ेगा। The direction of angular velocity vector is always, angular velocity radial, sorry, axial vector है, एक्सिस के अलोंग होता है, टेंजेंट नहीं, inward outward axis of rotation, D answer. Angular velocity axis के अलोंग होता है। If a particle moves in circle describing equal angle in equal time interval, equal angle equal time interval, omega constant, its velocity vector, vector constant, omega constant होगा, मतलब स्पीड कांस्टेंट होगी, वेलोसिटी वेक्टर कांस्टेंट नहीं होगा। Remains constant, change in magnitude, change in direction. हाँ, velocity change in direction, not in magnitude, ठीक है, velocity vector.
In uniform circular motion the velocity vector and acceleration are. Uniform circular motion में सेंट्रिपिटल ही नेट होता है और वेलोसिटी टेंजेंशियल सेंट्रिपिटल सेंटर की तरफ हमेशा perpendicular to each other. Velocity और एक्सेलरेशन एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। That's all. तो कितने तुम्हारे सही थे कमेंट्स में जरूर बताना। इन छह में से आंसर तुम्हारे सामने है, मैं चेक करूंगा कितने लोगों ने लास्ट तक अटेम्प्ट किया है क्वेश्चन। ओके, आज के लिए इतना ही। और ये हमारा motion in plane complete हो गया NCERT का। आपको ये सीरीज कैसी लग रही है, आप इसमें आ, मतलब क्या आपको बेनिफिट हो रहा है, क्या आप इसमें अपडेट्स चाहते हैं, आप जरूर कमेंट्स में बताएं। मैं उन सभी को देखता हूं और उन पे मैं कुछ एक्शन भी लेता हूं। ठीक है, ओके बेटा, thank you, thank you very much, bye bye.